हेलो स्टूडेंट्स, तो देखिए हमारे चैप्टर ionic equilibrium में लास्ट क्लास हम लोगों ने बेसिक चीजें डिस्कस कर ली थी। हमने देखा था कि इलेक्ट्रोलाइट्स क्या होते हैं, कैसे हम इलेक्ट्रोलाइट्स को कैटेगराइज करते हैं और कैसे हम लोग इलेक्ट्रोलाइट्स के लिए डिग्री ऑफ आयनाइजेशन कैलकुलेट करते हैं। K I equal to C alpha square upon one minus alpha को मैंने आपको यूज करना सिखाया। मैंने आपको सिखाया कि कब हम नेग्लेक्शन करते हैं और कब हम नेग्लेक्शन नहीं करते हैं। आज देखिए हम वहीं से आगे बढ़ने जा रहे हैं और हम एक बहुत ही इंपॉर्टेंट इफेक्ट पढ़ने वाले हैं जिसे हम जानते हैं by the name of common ion effect. देखो नाम से पता लग रहा है यहाँ पर क्या होगा, दो इलेक्ट्रोलाइट्स के बीच में एक आयन क्या होगा, कॉमन होगा। लेकिन यहाँ पर एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज है समझने की, कॉमन आयन इफेक्ट काम कब करता है। देखो कॉमन आयन इफेक्ट के काम करने के लिए आपके पास एक वीक इलेक्ट्रोलाइट होना चाहिए, एक वीक इलेक्ट्रोलाइट हो और इस वीक इलेक्ट्रोलाइट के साथ में क्या प्रेजेंट होना चाहिए, एक स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट प्रेजेंट होना चाहिए। तो ये दो तरह के इलेक्ट्रोलाइट आपके पास प्रेजेंट होने चाहिए और उनके अंदर क्या होना चाहिए, they should have an ion common. इनमें एक आयन क्या होना चाहिए, कॉमन होना चाहिए। Actually common ion effect Le Chatelier's principle का सिंपल सा एप्लीकेशन है। बहुत ध्यान से समझें, बहुत ध्यान से। मान लो, मान लो आपके पास ए बी कोई एक इलेक्ट्रोलाइट है, ठीक है, तो ये ए बी एक वीक इलेक्ट्रोलाइट है। कैसा इलेक्ट्रोलाइट है, वीक इलेक्ट्रोलाइट है, ठीक है। तो अगर ये वीक इलेक्ट्रोलाइट है तो बताओ ये आयनाइज होकर क्या बनाएगा, ये आयनाइज होकर बनाएगा A plus aqueous plus B minus aqueous. तो पहले तो हम इसे थियोरेटिकली समझेंगे, ठीक है। तो ए बी एक्वस है, टूट कर बनाएगा A plus aqueous plus B minus aqueous. इसका जो आयनाइजेशन कांस्टेंट है मैं उसे लिख दूंगा के आई। तो अभी इस ए बी की अपनी खुद की कुछ ना कुछ डिग्री ऑफ आयनाइजेशन होगी। मान लो इसकी degree of ionization let's say पंद्रह परसेंट है। कितनी है, पंद्रह परसेंट है। कब, जब अब ये अकेला है, ठीक है। तो ये एक वीक इलेक्ट्रोलाइट है और जब आप इसे पानी में डालोगे तो इसकी डिग्री ऑफ आयनाइजेशन जो है वो फिफ्टीन परसेंट आती है। अब मैंने इसको किसी ऐसे सोल्यूशन में डाल दिया जिसमें पहले से एक स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट प्रेजेंट है और इन दोनों में एक आयन कॉमन है। फॉर एग्जाम्पल, फॉर एग्जाम्पल मैंने यहाँ पर एक इसको ए बी को एक ऐसे सोल्यूशन में डाला जिसमें पहले से ही ए सी एक स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट प्रेजेंट है। ये कैसा इलेक्ट्रोलाइट है, स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट प्रेजेंट है। तो आप समझें अगर ये स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट है तो ये हंड्रेड परसेंट आयनाइज होगा। या मैंने इसी के सोल्यूशन में एक ए सी एक्वस करके एक स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट डाल दिया तो देखो ये आयनाइज होकर क्या बनाएगा, A plus aqueous plus C minus aqueous, बोलो बनाएगा। अब क्या होगा, सोल्यूशन तो एक ही है, तो इस सोल्यूशन में क्या होगा, देखो ए प्लस की कॉन्सेंट्रेशन बढ़ेगी। अगर ए प्लस सोल्यूशन में आएगा तो यहाँ पर ए प्लस की कॉन्सेंट्रेशन बढ़ेगी, मतलब अगर यहाँ ए प्लस की कॉन्सेंट्रेशन बढ़ेगी तो ये रिएक्शन किधर शिफ्ट होगी, बैकवर्ड डायरेक्शन में शिफ्ट होगी। क्या होगी, बैकवर्ड डायरेक्शन के अंदर शिफ्ट होगी। बोलो होगी ना।
अगर ये रिएक्शन बैकवर्ड शिफ्ट होगी तो बताओ इसकी डिग्री ऑफ आयनाइजेशन बढ़ेगी या कम होगी? हाँ, कम होगी। तो ये जो इसकी डिग्री ऑफ आयनाइजेशन कम हुई, ये जो इसकी डिग्री ऑफ आयनाइजेशन कम हुई, इसी चीज़ को हम लोग क्या बोलते हैं? कॉमन आयन इफेक्ट बोलते हैं। क्या बोलते हैं? कॉमन आयन इफेक्ट। यहाँ पे देखा, पहले स्टेटमेंट फॉर्म में लिखें ताकि कभी आप रिवाइज करें तो आपको चीज़ ध्यान रहे कि when a strong electrolyte, when a strong electrolyte, strong electrolyte having, having a common ion, having a common ion is added, is added to a solution containing, containing a weak electrolyte, then, then according to Le Chatelier's principle, the equilibrium will shift backward. The equilibrium will shift backward and as a result, as a result बताओ क्या होगा? Degree of ionization, degree of ionization of weak electrolyte, कौन सा electrolyte? Weak electrolyte will decrease. तो देखो इस तरह से हम ये चीज बोल सकते हैं कि एक वीक इलेक्ट्रोलाइट की डिग्री ऑफ आयनाइजेशन हमेशा एक कॉमन आयन की प्रेजेंस में, कॉमन आयन मतलब कॉमन आयन जो कहां से आ रहा हो, एक स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट से आ रहा हो। तो अगर एक वीक इलेक्ट्रोलाइट के सोल्यूशन में आपने एक ऐसा इलेक्ट्रोलाइट ऐड कर दिया जिसके अंदर एक कॉमन आयन प्रेजेंट है, एक ऐसा स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट ऐड कर दिया इसमें कॉमन आयन प्रेजेंट है, तो वीक इलेक्ट्रोलाइट की डिग्री ऑफ आयनाइजेशन को डिक्रीज करेगा ही करेगा। तो ये जो डिक्रीज होता है इसी को हम लोग क्या बोलते हैं? कॉमन आयन इफेक्ट। तो अगर हम कॉमन आयन इफेक्ट की डेफिनेशन लिखने चलें तो हम सिंपली बोल सकते हैं, सो हम सिंपल क्या बोल सकते हैं कि द सप्रेशन ऑफ, क्या बोलेंगे, द सप्रेशन, सप्रेशन का मतलब कम होना, of degree of ionization, degree of ionization of a weak electrolyte, of a weak electrolyte in presence of, in presence of a strong electrolyte, in presence of a strong electrolyte having a common ion, having a common ion is called what? Common ion effect. तो सबसे पहली चीज कॉमन आयन इफेक्ट क्या होता है, बहुत इंपॉर्टेंट है, इसलिए हम थोड़ा सा टाइम देकर सीखेंगे क्योंकि आगे आने चैप्टर में आगे वाले पार्ट के अंदर आप इसको बहुत ज्यादा यूज करने वाले हो। तो कॉमन इफेक्ट क्या होता है, जब एक वीक इलेक्ट्रोलाइट के सोल्यूशन में आपने एक स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट ऐड किया जिसके अंदर एक कॉमन आयन है, तो वो इसके इक्विलिब्रियम को बैकवर्ड शिफ्ट कर देगा और इसकी वजह से इसकी डिग्री ऑफ आयनाइजेशन क्या होगी, डिक्रीज होगी। और थियोरेटिकल न्यूमेरिकल इसको कैसे यूज करते हैं वो हम देखते हैं। एक बार आप इसे कॉपी कर लो फटाफट से। अब देखो बहुत ध्यान से समझना कि हम इसको न्यूमेरिकली कैसे यूज करेंगे, है ना। धीरे धीरे सीखते हो, आराम से आप परफेक्ट हो जाओगे थोड़े टाइम में, है ना, और बहुत अच्छे से आप इससे डील कर पाओगे। तो ध्यान से देखें, अगर, अ, लेट से मेरे पास ए बी कोई एक वीक इलेक्ट्रोलाइट है, ठीक है, ए बी एक वीक इलेक्ट्रोलाइट है, तो ए बी जो है वो आयनाइज होकर क्या बनाएगा, देखो ए प्लस एक्वस और बी माइनस एक्वस, ठीक है। तो अभी मान लो आप लिखना मत, अभी आप देखते जाओ, इसकी डिग्री ऑफ आयनाइजेशन मान लो अल्फा थी, तो सी में से जाएगा सी अल्फा, है ना, ये अल्फा डैश थी मान लो, तो ये बनेगा सी अल्फा डैश, ये बनेगा सी अल्फा डैश। अभी ये अकेला है, और अगर ये अकेला है तो इसकी डिग्री ऑफ आयनाइजेशन कुछ रही होगी, मान लो वही पंद्रह परसेंट मान लेते हैं, ठीक है। अब, अब जैसे ही मैं इसमें एक स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट ऐड करूंगा, तो स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट जिसके अंदर क्या होगा, एक कॉमन आयन होगा, लेट से एसी। आपने इसको ऐड किया तो क्योंकि ये स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट है ये हंड्रेड परसेंट आयनाइज होगा। मान लो इसकी कॉन्सेंट्रेशन है सी वन, तो बताओ ये आयनाइज होकर क्या बनाएगा, ए प्लस एक्वस प्लस साथ में क्या बनाएगा, सी माइनस एक्वस। तो देखो आयन कॉमन आ चुका है, ठीक है। तो पहले जो हमने थियोरेटिकली सीखा कि क्या होगा, अब ये जो ए प्लस एक्वस आया ये इस सोल्यूशन में ए प्लस आयन की कंसंट्रेशन को बढ़ाएगा, तो ये इक्विलिब्रियम क्या होगा, बैकवर्ड शिफ्ट होगा। बैकवर्ड शिफ्ट होगा तो इसकी डिग्री ऑफ आयनाइजेशन डिक्रीज होगी, हम डिस्कस कर चुके हैं। अब जब ये अकेला था तब अल्फा डैश था, अब इसकी प्रेजेंस में इसकी डिग्री ऑफ आयनाइजेशन चेंज होगी, तो मान लो इसकी डिग्री ऑफ आयनाइजेशन चेंज होकर, मतलब रिएक्शन जब बैकवर्ड गई तो अल्फा डैश चेंज होकर बन चुका है सिर्फ अल्फा। क्या बन चुका है, सिर्फ अल्फा ये बन चुका है। अब हम ये मानकर चल रहे हैं कि अल्फा क्या है, let alpha is the degree of ionization, degree of ionization of weak electrolyte, weak electrolyte in presence of, in presence of common ion, ठीक है। तो इस कॉमन आयन की प्रेजेंस में इस वीक इलेक्ट्रोलाइट की डिग्री ऑफ आयनाइजेशन को मैं क्या मान रहा हूं, अल्फा मान रहा हूं। अब आप देखो यहां पर जो आपका ए प्लस आयन है इसके दो सोर्स हैं, एक वीक इलेक्ट्रोलाइट से सी अल्फा और एक इससे आएगा ए प्लस से, है ना, स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट से। तो टोटल ए प्लस कितना हो गया, C one plus C alpha.
हो गया, यही करते आ रहे हैं हम। तो आपका जो टोटल इलेक्ट्रोलाइट है वो हो गया C one plus C alpha के इक्वल हो गया, ठीक है। अब अगर मैं इस वीक इलेक्ट्रोलाइट के लिए के आई का एक्सप्रेशन लिखूं तो बताओ इसके लिए के आई का एक्सप्रेशन क्या बनेगा? वो बनेगा concentration of A plus that is C one plus C alpha into concentration of B minus that is C alpha upon क्या बनेगा concentration of A that is C into one minus alpha. तो देखो सी से सी कैंसिल, अल्टीमेटली ये जो आपका के आई है इस के आई का एक्सप्रेशन क्या बन जाएगा, alpha into C one plus C alpha upon one minus alpha. अब देखो फिर से आप वहीं पहुंच गए, ठीक है। तो कॉमन इफेक्ट में आपको कुछ याद नहीं रखना है, जो टूल बनेगा अभी एक बहुत अच्छा टूल बनेगा वो मैं आपको क्वेश्चंस से सिखाऊंगा, यहाँ भी लिख तो देंगे हम उसको, फिर उसको ऑब्वियसली उसको याद भी रखेंगे, बट अभी आप समझें आपको हमेशा ऐसे ही करना, जो कॉमन आयन आ रहा है उसकी कॉन्सेंट्रेशन आपको लिखनी है टोटल मिलाकर, ठीक है। तो अब जो आप ए प्लस लिख रहे हो उसमें दो चीजों का कॉन्ट्रीब्यूशन है, ठीक है। आप देखो आपने जो टोटल ए प्लस की कॉन्सेंट्रेशन लिखी वो किसके इक्वल होगी, C one plus C alpha के इक्वल होगी। अगर हमें C one plus C alpha को ऑब्जर्व करें तो इसमें जो सी अल्फा है, सी अल्फा बताओ सी अल्फा तो किसका कंट्रीब्यूशन है, ये कंट्रीब्यूशन है वीक इलेक्ट्रोलाइट का। So this will be the contribution of weak electrolyte, correct है। और इसी के अंदर C1 जो है, C1 ये किसका कंट्रीब्यूशन है, this is the contribution of contribution of strong electrolyte, सही है। अब आप समझे बहुत काम की चीज, बहुत इंपॉर्टेंट चीज कि अगर यहां पर C स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट का, C1 strong electrolyte का कंट्रीब्यूशन है और C अल्फा वीक इलेक्ट्रोलाइट का कंट्रीब्यूशन है, तो आप खुद समझते हो कि स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट की प्रेजेंस में वीक इलेक्ट्रोलाइट की डिग्री ऑफ आयनाइजेशन क्या हो चुकी होगी, डिक्रीज। जैसे मैंने आपको बोला था कि जब ये अकेला है तो मान लो इसकी डिग्री ऑफ आयनाइजेशन 15% है, तो स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट की प्रेजेंस में इसकी डिग्री ऑफ आयनाइजेशन, आयनाइजेशन क्या होगी, 15% से भी कम हो जाएगी, हो जाएगी ना। तो हम ये मानकर चलते हैं कि अगर अल्फा कम है तो अब यहाँ कंडीशन लगेगी नेग्लेक्शन की, if, if alpha is very very less than 1, यानी आपका इलेक्ट्रोलाइट बहुत वीक है, तो वीक इलेक्ट्रोलाइट का alpha very very less than 1 होता है, तो अगर अल्फा 1 से बहुत छोटा है देन हम बोल सकते हैं कि the contribution of, the contribution of weak electrolyte, contribution of weak electrolyte, weak electrolyte in, in the common ion, in the common ion can be neglected. बोलो हम ऐसा कर सकते हैं, क्यों? क्योंकि देखो यहां पर दो जगह से आ रहा है, तो अगर अल्फा बहुत कम है तो ये वैल्यू क्या आने वाली है, बहुत छोटे आने वाली है। तो हम ये मानकर चलेंगे and it can be assumed, it can be assumed that all the common ion, all the common ion is coming from strong electrolyte only. ये आपके लिए सीखना बहुत जरूरी है, क्योंकि जब आप एक बार इसको सीख गए ना तो इसके क्वेश्चंस को आप वर्बली सॉल्व कर दिया करो। हाँ, विश्वास करो मेरे ऊपर। तो देखो अगर अल्फा वन से बहुत छोटा है तो आप देखो यहां पर ये दोनों इसका नेग्लेक्शन का यूज करता हूं। अगर अल्फा वन से बहुत छोटा है तो ए प्लस की जो कॉन्सेंट्रेशन है वो हम C one plus C alpha की जगह अप्रोक्सीमेटली कितना लिख देंगे, सी वन। एक चीज। एंड दूसरा जो आपके पास ए बी था, ए बी, ए बी की कंसंट्रेशन थी C into one minus alpha, तो आपने बोल दिया ना अल्फा नेग्लिजिबल है, तो इस चीज को आप सिंपल सी लिख सकते हो, या फिर आप वन माइनस अल्फा को, आप वन माइनस अल्फा को सिंपली कितना लिख सकते हो, वन लिख सकते हो, लिख सकते हो। तो देखो जैसे ही नेग्लेक्शन में यहां लगाऊंगा, देखो यहां से ये सी अल्फा गया, यहां से अल्फा गया, तो के आई की वैल्यू कितनी आ जाएगी, अल्फा इंटू सी वन। या फिर, या फिर देखो यहां से आपके पास एक बहुत सिंपल सा और सुंदर सा फॉर्मूला बन रहा है, that is alpha is equals to क्या बन जाएगा, के आई अपॉन सी वन। यहां पर सी वन क्या होती है, सी वन होती है कंसंट्रेशन ऑफ स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट। क्या होती है, कंसंट्रेशन ऑफ स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट। अब आप चाहो तो इसे फॉर्मूले की फॉर्म में याद रख लो, ठीक है, पर मैं नहीं कहूंगा। आप तो क्या किया करो, कॉमन आयन निकालो, उसमें वीक इलेक्ट्रोलाइट के कॉन्ट्रीब्यूशन को आप नेग्लेक्ट कर सकते हो अगर उसका अल्फा बहुत कम आएगा। मैं जो भी बोल रहा हूँ वो न्यूमेरिकल से आपको और अच्छे से दिखाई देगा वैल्यूज के साथ। तो अभी आप फटाफट से कॉपी करो, इसमें एक केस और लगा दो कि अगर अल्फा नेग्लिजिबल नहीं है, if alpha is not negligible, तो ये आप भी जानते हो और मैं भी जानता हूं कि क्या करना है, तब आपको क्वाड्रेटिक सॉल्व करनी होगी। तो आप चिंता ना करें, neet में क्वाड्रेटिक सॉल्व नहीं करवाएगा, सिर्फ पॉइंट एक परसेंट चांस है कि आपसे क्वाड्रेटिक सॉल्व करें, वरना 99.9% कॉमन आता है, कॉमन आयन आता है, तो ये हमेशा एप्लीकेबल होगा और इसको रटने की जरूरत नहीं है। अभी आप देखो वैल्यूज के साथ आप कितनी आसानी से खेलोगे। आपको सिर्फ ये चीज़ सीखनी है जो मैंने यहाँ इतने कोशिश की सुंदर सुंदर शब्दों में लिखने की, ये चीज़ आपको सीखनी है कि जब हम कॉमन आयन इफेक्ट से डील कर रहे होते हैं तो हम ये मानकर चलते हैं कि अगर हमारा इलेक्ट्रोलाइट वीक है तो उसका कंट्रीब्यूशन बहुत कम होगा, तो हम वीक इलेक्ट्रोलाइट के कंट्रीब्यूशन को नेग्लेक्ट कर सकते हैं और स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट को कंसीडर कर सकते हैं। सही बात है। चलिए तो अब आओ वैल्यूज के साथ खेलते हैं और छोटे छोटे क्वेश्चन है, बहुत सारी वैल्यूज के साथ देता हूँ, अभी आप फेमिलियर हो जाओगे इसके साथ, ठीक है। चलिए देखें और छोटा सा क्वेश्चन करते हैं। पहले मान लो आपके पास 0.1 मोलर एक इलेक्ट्रोलाइट है ए बी, जिसकी के आई वैल्यू कुछ ten to the power minus seven है। इसमें आपने 0.5 मोलर ए सी ऐड कर दिया। आपको कंसंट्रेशन ऑफ ईच स्पीसी बतानी है इक्विलिब्रियम पर, ईच स्पीसी एट इक्विलिब्रियम बतानी है। क्या बतानी है? कंसंट्रेशन ऑफ ईच स्पीसी। तो ध्यान से देखना, बड़ा आसान है, कोई कोई फॉर्मूला नहीं लगाना, जैसा सिखाया है वैसा काम करो। क्या करोगे, सबसे पहले आप वीक इलेक्ट्रोलाइट का डिसोसिएशन लिखो, ए बी एक्वस। अभी आप वर्बली भी कर दिया करोगे इनको, बट अभी वो काम जरूरत नहीं है, देखते जाओ। तो ये क्या बनाएगा, ए प्लस एक्वस प्लस साथ में क्या बनाएगा, बी माइनस एक्वस, ठीक है। अब मान लो इसकी डिग्री ऑफ आयनाइजेशन अल्फा है स्ट्रॉन्ग इसकी प्रेजेंस में, तो देखो पॉइंट वन में से कितना जाएगा, पॉइंट वन अल्फा, ये बनेगा पॉइंट वन अल्फा, ये बनेगा पॉइंट वन अल्फा। और एसी, एसी आपका स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट है, तो एसी जो है बताओ एसी टूट कर क्या बनाएगा, हंड्रेड परसेंट आयनाइज होगा, A plus plus C minus, तो ये पॉइंट फाइव बनेगा, ये भी पॉइंट फाइव, तो ए प्लस टोटल बन गया point one alpha plus point five. Colour code से आपको दिख रहा है कि कौन सा किसका कंट्रीब्यूशन है। अब बात ये आती है कि मैं वीक वाले को नेग्लेक्ट करूं या नहीं करूं, तो इसके लिए ज्यादा कुछ नहीं करना। अब बहुत ध्यान से सुनना, बहुत ध्यान से सुनना भाई। मैंने आपको लास्ट क्लास सिखाया था कि अगर आप एक वीक इलेक्ट्रोलाइट के लिए अल्फा निकालो तो उसका फॉर्मूला होता है रूट के आई अपॉन सी। लेकिन ये फॉर्मूला होता है जब आपके पास कोई स्ट्रॉन्ग स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट नहीं है, ये अकेला है, है ना, इन एब्सेंस ऑफ, बहुत ध्यान से सुनना, ये आपने ध्यान से सुन लिया समझ लिया तो कॉमन आयन इफेक्ट में वो कभी प्रॉब्लम नहीं आएगी, ठीक है। और in absence of strong electrolyte होता है ये फॉर्मूला, ठीक है। तो आप क्या करो, आप इसकी एब्सेंस में इसका अल्फा निकाल लो कि अगर ये यहां नहीं होता एसी तब इसका अल्फा कितना आता। देखो इसका अल्फा कितना आता, रूट के आई की वैल्यू है ten to the power minus seven, C की वैल्यू हो पॉइंट वन, ये वैल्यू आती है ten to the power minus three, that is zero point zero zero one. देखो नेग्लिजिबल है, है ना। अब आप सोचो जब ये अकेला था तभी इसका अल्फा इतना कम है, तो बताओ कॉमन आयन की प्रेजेंस में तो अल्फा क्या होगा, हाँ हाँ और डिक्रीज होगा, होगा नहीं होगा, होगा ना। तो अगर कॉमन आयन की प्रेजेंस में अल्फा और डिक्रीज होगा तो तो और ज्यादा नेग्लिजिबल होता जाएगा। इसका मतलब अगर आप अकेले में अल्फा को नेग्लेक्ट कर सकते हो तो कॉमन आयन की प्रेजेंस में तो नेग्लेक्ट करना ही होगा, सोचने की जरूरत नहीं है। तो अगेन आपको कोई नई चीज नहीं करनी, आपको दोबारा से अल्फा चेक करना है। अगर आपको दिख रहा है कि अल्फा पाँच परसेंट से कम है तो बिंदास आप वीक इलेक्ट्रोलाइट के कंट्रीब्यूशन को नेग्लेक्ट कर सकते हो, क्योंकि जब अकेले का अल्फा इतना कम है तो स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट की प्रेजेंस में तो अल्फा और भी कम होने ही वाला है। समझ पा रहे हो मेरी बात को? सो आप यहाँ पे चाहो तो लिख लो रिवीजन के लिए भी, since the degree of ionization The degree of ionization, मैं इस टॉपिक पे टाइम इसीलिए दे रहा हूं कि आप उसको अच्छे से सीख सके। The degree of ionization when the electrolyte is alone, when the electrolyte is alone, ठीक, is negligible. So in presence of common ion it will be decreased more and will be negligible. अब आप यहां पर क्या कर सकते हो, वीक इलेक्ट्रोलाइट के कंट्रीब्यूशन को नेग्लेक्ट, ये यही मैंने चेक किया है। अब मुझे कुछ नहीं करना, ये जो ए प्लस था इसकी अंदर मुझे इसको नेग्लेक्ट करना है, तो ए प्लस की कंसंट्रेशन आ गई पॉइंट फाइव आ गई, बस यह है पॉइंट वन माइनस अल्फा, तो पॉइंट वन को कॉमन कर लो तो ये बनेगा वन माइनस अल्फा, क्योंकि अल्फा नेग्लिजिबल आ रहा है तो ये भी पॉइंट वन के इक्वल हो जाएगा। हो गया। अब आप इसके लिए के आई का एक्सप्रेशन लिख दो, तो बताओ के आई इक्वल टू क्या बनेगा, concentration of A plus into concentration of B minus upon concentration of A B. तो ध्यान से देखना, कंसंट्रेशन ऑफ ए प्लस है point five, concentration of B minus कितनी है पॉइंट वन अल्फा, और नीचे वाली वैल्यू कितनी है पॉइंट वन। देखो पॉइंट वन से पॉइंट वन गया, अल्फा की वैल्यू कितनी आ गई K I upon point zero, zero point five. तो पॉइंट फाइव को पढ़ लो तो टू इंटू के आई की वैल्यू कितनी है ten to the power minus one. देखो हमारा नेग्लेक्शन बिल्कुल सही है, क्रॉस चेक जरूर करना चाहिए। देखो आपका अल्फा बहुत छोटा रहा है, पॉइंट फाइव से कंपेयर करोगे तो पॉइंट वन अल्फा की वैल्यू बहुत बहुत छोटी है, यानी हमारा नेग्लेक्शन बिल्कुल सही है। तो अब आप देखो हमने जो फॉर्मूला सीखा था, अगर कॉमन आयन की प्रेजेंस है, in presence of common ion, in presence of common ion, ठीक, फॉर अ वीक इलेक्ट्रोलाइट, अब आप चाहो तो इसे फॉर्मूला बना सकते हो, ठीक है, के आई इक्वल टू क्या बन जाएगा, sorry alpha is equals to क्या बन जाएगा, K I upon concentration of strong. आप याद रख पाओ तो, वरना लॉजिकली चलो हर क्वेश्चन से आप डील कर सकते हो। आई बात समझ में? और देखो, और देखो, अभी अभी और देखते हैं, आप अपने आप देखना सीख जाओगे, कोई दिक्कत नहीं है। देखें अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन क्या है कि calculate, calculate the concentration of, concentration of H plus ion and degree of ionization of 0.1 molar CH3COOH in 0.1 molar HCl। आपको दिया हुआ है K की value for CH3COOH। K K B का मतलब मैंने आपको लास्ट लेक्चर सिखा दिया था, वो दिया हुआ है let's say two into ten to the power minus six, ये आपको वैल्यू दी हुई है। चलिए आप कैलकुलेट करें ऐसे। फिर मैं आपके सामने एक और क्वेश्चन लिख रहा हूँ जब तक, और क्वेश्चन है कि calculate the degree of ionization of weak electrolyte AB, इसकी कॉन्सेंट्रेशन है 0.1 मोलर, ठीक है, वापस से वही, in presence of, in presence of 0.1 molar strong electrolyte CB2। आपको Ki दिया हुआ है AB के लिए, वैल्यू है मान लो टेन टू पावर माइनस सेवन। कुछ नहीं, बस कॉमन इफेक्ट यूज करना सीखना है, कुछ याद नहीं करना, नॉर्मल जैसा सिखाया अपने को वैसा ही करना है। बड़े आराम से आप कंफर्टेबल हो जाओगे, क्योंकि अभी हम पीएच कैलकुलेट करना सीखेंगे, फिर वहां पर दोबारा से कॉमन आयन इफेक्ट देखा करेंगे, ठीक है ना। चलिए तो करें, शुरू करें इसको। ये देखो यहाँ पर क्या है आपके पास C H three C O H है, तो C H three C O O H एक वीक इलेक्ट्रोलाइट है। देखो ये आयनाइज होगा और आयनाइज होकर क्या बनाएगा, C H three C O O minus. आप जब कंफर्टेबल हो तब डायरेक्ट सॉल्व करना शुरू कर लेना, उससे पहले बिल्कुल मत करना। मैं भी नहीं कर रहा हूं, मैं हर एक पार्ट आपको दोबारा बार लिख के ही दिखा रहा हूं। डायरेक्ट फॉर्मूला हम यूज़ करेंगे, पहले मैं नॉर्मल तरीके से करूंगा, फिर मैं डायरेक्ट फॉर्मूला यूज़ करूंगा, और जब आप कंफर्टेबल हो जाओ तो आप उस फॉर्मूले को यूज़ करना शुरू कर सकते हैं। पहले समझना जरूरी है, फॉर्मूला तो आपको अपने आप याद हो जाएगा, याद करना ही नहीं पड़ेगा, ठीक है। अभी देखो इसकी कंसंट्रेशन कितनी है, 0.1 मोलर। मान लो इसकी डिग्री ऑफ आयनाइजेशन अल्फा है, तो 0.1 में से कितना जाएगा, देखो 0.1 अल्फा, ये बनेगा 0.1 अल्फा और ये बनेगा 0.1 अल्फा। लेकिन ये अकेला नहीं है, इसके साथ साथ यहाँ पर कौन प्रेजेंट है, और HCl प्रेजेंट है। तो बताओ HCl तो एक स्ट्रॉन्ग एसिड है, है ना, और ये एक वीक एसिड है। HCl स्ट्रॉन्ग एसिड है तो ये क्या होगा, 100% आयनाइज होकर क्या बनाएगा, H प्लस एक्वस प्लस साथ में क्या बनाएगा, Cl माइनस एक्वस। तो इसकी कंसंट्रेशन कितनी ली है आपके पास, 0.1 ही ली है भाई इसकी भी, तो इसके 0.1 मोलर से H प्लस भी बनेगा 0.1 मोलर और ये भी बनेगा पॉइंट। बताओ टोटल H प्लस कितना हो गया, 0.1 मोलर।
ऐड कर दो point one alpha plus point one, चाहो तो आप इसे point one into one plus alpha लिख सकते हो, आपकी इच्छा है, ठीक है। अब वीक इलेक्ट्रोलाइट का कंट्रीब्यूशन नेग्लेक्ट करना है या फिर नहीं करना है ये डिसाइड करो, तो वो भी डिसाइड कर लेते हैं। उसको डिसाइड कैसे करेंगे, उसको डिसाइड करेंगे यहां से। अगर ये वीक स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट नहीं होता, मैं इसका नॉर्मल अल्फा निकालूं तो वो कितना आता, root K two into ten to the power minus six upon point one, point two पर आ जाता, ये बन जाता root twenty into ten to the power minus six. तो देखो ten to power minus three, अब फोर, सिक्सटीन का रूट होता है फोर और ट्वेंटी फाइव का रूट होता है फाइव, ये सिक्सटीन से ट्वेंटी फाइव के बीच में है, तो मान लो फोर पॉइंट फोर या four point seven, four point six के आसपास मान लेते हैं, तो वैल्यू आई four point six into ten to power minus three, जिसे आप zero point zero zero four six, देखो ये पाँच परसेंट से कम है, लेस देन zero point zero five, मतलब अल्फा अकेले में ही नेग्लिजिबल है, हम तो अकेले वाले ही चेक करेंगे। अब बताओ अगर अल्फा अकेले में ही नेग्लिजिबल है तो इसके प्रेजेंस में तो होगा ही होगा, होगा तो हम फिर से वीक इलेक्ट्रोलाइट के कंट्रीब्यूशन को क्या कर देंगे, नेग्लेक्ट, और यहां से इसको नेग्लेक्ट कर देंगे तो ये वैल्यू कितनी बच जाएगी, जीरो पॉइंट वन। सारा काम वही करना है। तो अब आप यहाँ पर के आई लिखो वापस से, तो बताओ के ए का एक्सप्रेशन क्या बनेगा, तो के ए की वैल्यू कितनी है, two into ten to the power minus six is equals to, इसकी कंसंट्रेशन कितनी है पॉइंट वन अल्फा, इसकी कंसंट्रेशन कितनी है पॉइंट वन अपॉन, या एक काम करते चलो एच सी एल कंसंट्रेशन को बदल के ना पॉइंट टू कर लेते हैं इस बार, थोड़ा चेंज भी आना चाहिए ना, सेम सेम सी लग रही है, तो अब ये पॉइंट टू हो जाएगा अपॉन ये वैल्यू कितनी है पॉइंट वन, तो देखो पॉइंट से पॉइंट गया, अल्फा की वैल्यू ना, पॉइंट से पॉइंट गया, टू से टू गया, इसको इधर भेज दो तो आपको अल्फा की वैल्यू मिल गई ten to the power minus five. तो देखो दिख रहा है, जब ये अकेला था तब alpha four point six ten to power minus three था, इसकी प्रेजेंस में और कम हो चुका है, और देखो अल्फा की वैल्यू चिल्ला चिल्ला के बोल रही है मैं नेग्लिजिबल हूँ, है। अच्छा और क्या बताना था आपको, एक H plus बताना था, तो H plus तो कुछ है ही नहीं, H plus तो सिंपल कितना है भाई, वीक इलेक्ट्रोलाइट को तो हमने नेग्लेक्ट कर दिया है, तो H plus सिर्फ पॉइंट टू के बराबर हो जाएगा। आ गया लॉजिक? हाँ, अब आप इसे एक लाइन में सॉल्व कर सकते थे, एक लाइन में, इतनी इतनी सी जगह पर, कैसे, फॉर्मूले से भाई अल्फा इक्वल टू मैंने आपको कितना सिखाया, K I upon concentration of strong, लेकिन ध्यान रखना ये फॉर्मूला सिर्फ और सिर्फ तब वैलिड है only if alpha is very very less than. देखो सेम सेम आंसर आएगा, alpha is equals to K I की value two into ten to the power minus six upon strong electrolyte की कंसंट्रेशन कितनी है zero point two ten to the power minus five.
यह फायदा इस टूल का, फायदा। बट टूल जब यूज करना जब आपको लॉजिक समझ में आ जाए उसके बाद ही। आप देखो इतनी कहानी को आपने सिर्फ एक लाइन में आप तो वर्बली सॉल्व कर दो, कुछ करना ही नहीं पड़ेगा। जैसे आपको बताऊं इस क्वेश्चन का आंसर आप वर्बली दे सकते हो, लेकिन गलती भी कर सकते हो, हैं। इसका आंसर आ जाएगा five into ten to power minus seven, alpha, alpha degree of वही निकाली शायद, हाँ अल्फा, हाँ five into ten power minus seven, direct direct कैसे, अभी देखो ऐसे जरा ध्यान से देखें, ध्यान से देखें, ध्यान से देखें, ध्यान से देखें। आपके पास एक तो है वीक इलेक्ट्रोलाइट ए बी, ठीक है, पहले वही लॉजिक से चलेंगे, बहुत जरूरी है। ए प्लस एक्वस प्लस साथ में क्या बनाएंगे, बी माइनस एक्वस, सही है। अच्छा अब ये कितना है, 0.1, तो 0.1 में से गया होगा 0.1 अल्फा, ये बनेगा 0.1 अल्फा, ये बनेगा 0.1। अब आप देखो जो आपका स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट है वो अलग है, अलग क्या है उसमें, वो है सी बी टू। तो सी बी टू जब टूटेगा, क्योंकि ये स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट है, तो ये 100% आयनाइज होगा, लेकिन इस बार ये आयनाइज होकर बनाएगा C two plus aqueous plus two B minus aqueous. तो इसकी कंडीशन कितनी लिखी थी, 0.1। अब आप देख सकते हो इसके 0.1 से ये कितना मिलेगा, 0.2। तो इस फॉर्मूले में आप ध्यान रखना, इसको आप कंसंट्रेशन ऑफ स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट की जगह अब बदल दो और अब हम इसे लिख सकते हैं simple concentration of common ion. ये इंपॉर्टेंट चीज़ है, ठीक। अब आप फॉर्मूला याद रख सकते हो, कहीं पे गलती नहीं करोगे। तो अल्फा की वैल्यू अब कितनी बन जाएगी, K I upon concentration of common ion. अब आप डायरेक्ट फॉर्मूला यूज कर सकते हो या चाहो तो नॉर्मल, आपको कुछ नहीं करना, यहां से दिख जाएगा। अगेन अल्फा की वैल्यू 0.05 से कम आई तो नेग्लिजिबल है, वरना नेग्लिजिबल नहीं है, फिर आपकी प्रॉब्लम है। तो आप देखो यहां से फिर से कॉमन आयन टोटल कितना हो जाएगा, दिस प्लस 0.2। अब नेग्लेक्ट करना है नहीं करना, तो पहले तो लॉजिक से चल रहे हैं, तो root K I ten to the power minus seven upon point one. हाँ भाई नेग्लेक्ट करना है, नेग्लेक्ट करना है तो ये वैल्यू सिर्फ 0.2 हो जाएगी, यहाँ से भी नेग्लेक्ट कर दो तो ये वैल्यू 0.1 हो जाएगी। देखो फिर से के आई लिखो तो के आई इक्वल टू बनेगा point one alpha into point two upon point one गया। देखो अल्फा की वैल्यू के आई, के आई कितना है ten to the power minus seven upon point two, point two को ऊपर कर दो तो five into ten to the power. तो, तो मैंने आपको क्वेश्चन शुरू करने से पहले बता दिया था, और अब आप भी बता सकते हो। अब आपके सामने कोई ऐसा क्वेश्चन ले आए तो आप भी बता देना भाई अल्फा की वैल्यू सिंपल क्या आएगी, K I ten to power minus seven upon point two five into ten to the power में, और दिख रहा है देखो अल्फा नेग्लिजिबल है, तो क्रॉस चेक भी यहीं का यहीं हो जाएगा। समझ पा रहे हैं? तो ये होता है आपका कॉमन आयन इफेक्ट। कुछ लोग बोलेंगे सर अच्छा ठीक है, अभी तो ए बी एक्वस टूट कर ए प्लस बी माइनस बनाया, अगर ए बी एक्वस टूट कर A two plus plus B minus बनाता तो नहीं बनाएगा, ठीक है, अभी नहीं बनाएगा, चिंता मत करो, क्योंकि अगर हमारे पास ऐसा वीक इलेक्ट्रोलाइट है जो दो आयन देता है तो दो पार्ट में टूटता है, वो भी आप आगे चल के देखोगे भी। हाँ, हम आगे चल के सॉल्युबिलिटी पढ़ेंगे, वहाँ उस चीज़ को यूज़ करेंगे तो वहाँ तक आप सीख लोगे, कोई दिक्कत नहीं है। अभी आप ये समझें कि कॉमन इफेक्ट क्या है, और अब आप इस फॉर्मूले को डायरेक्टली यूज़ कर सकते हैं एक वीक इलेक्ट्रोलाइट की डिग्री ऑफ आयनाइजेशन निकालने के लिए in presence of a strong electrolyte. हो गया। चलिए अब बढ़ते हैं आगे और सिखाता हूं मैं आपको अपनी अगली property, that is properties of water. तो अगले पेज पे चलते हैं। लाहौल बिला कुवत, सब कुछ यहीं पे आ गया है। चलो कोई नहीं, तो आप हेडिंग तो डाल लो, ठीक है, properties of water. Properties of water में हम वाटर का आयनाइजेशन पढ़ने वाले हैं। तो वाटर जब आयनाइज होता है ना, तो उसे हम बोलते हैं सेल्फ आयनाइजेशन, या फिर आप उसे ऑटो आयनाइजेशन, या फिर आप उसे ऑटो प्रोटोलिसिस बोलते हो। क्या बोलते हो? ऑटो प्रोटोलिसिस। और ये एक पॉइंट और लिख लेना, water is a weak electrolyte. ये लिखा हुआ है क्या? Water is a weak electrolyte. चलिए अब चलते हैं कोरे कागज पे। तो हम पढ़ने वाले हैं प्रॉपर्टीज ऑफ वाटर। तो वाटर को हम वीक इलेक्ट्रोलाइट क्यों बोलते हैं वो आप अभी देख लोगे। ध्यान देना, यहाँ पे आपको चीजें समझनी ज्यादा है और याद रखनी कम है। याद तो एक ही चीज रखनी है, इसलिए फोकस करें। वाटर आयनाइज होता है और बनाता है H plus aqueous plus O H minus aqueous. तो ये जो वाटर के आयनाइज होने की प्रोसेस है, इसे हम वाटर का सेल्फ आयोनाइजेशन बोलते हैं। बाकी नाम मैंने आपको लिखवा दिए हैं, इसे आप ऑटोप्रोटोलिसिस भी बोलते हो या फिर ऑटो आयनाइजेशन भी बोलते हो। वाटर की तरह और भी सॉल्वेंट है जो ऑटो आयनाइज होते हैं। अमोनिया होता है, है ना। अमोनिया जब सेल्फ आयनाइज होगा तो अमोनिया सेल्फ आयनाइज होकर क्या बनाता है? अमोनिया के दो मॉलिक्यूल होते हैं, एक H plus लेगा, एक H plus देगा, और आयनाइज होकर ये N H four plus plus N H two minus बनाएगा। एच टू एस ओ फोर का भी सेल्फ आयनाइजेशन होता है, और आपके सिलेबस में है नहीं इसलिए उनकी बात नहीं करते। हमारे सिलेबस में वाटर है, हमें वाटर से मिलना है, ठीक है। चलिए ये आप सभी ध्यान रखें, वाटर, प्योर वाटर की जो मोलैरिटी होती है, ये हम लोग मोल कंसेप्ट में सीख चुके हैं। प्योर वाटर की जो कंसंट्रेशन होती है, मोलैरिटी, वो होती है 55.55 मोलर, या फिर आप इसे चाहो तो थाउजेंड बाई एटीन लिख सकते हो। नहीं जानते हो तो आज के बाद ध्यान रख लें, ठीक है। क्योंकि वाटर एक वीक इलेक्ट्रोलाइट है तो देखो सी में से कितना जाएगा, सी अल्फा, ये बनेगा सी अल्फा और ये बनेगा सी अल्फा। अब अगर आप वाटर के लिए आयनाइजेशन कांस्टेंट लिखो, क्या लिखो, आयनाइजेशन कांस्टेंट, तो हम इसे आयनाइजेशन कांस्टेंट ऑफ वाटर भी बोलते हैं, या फिर कुछ लोग इसे ऑटोप्रोटोलिसिस कांस्टेंट भी बोल देते हैं कभी कभी, ठीक है। तो के आई की जो वैल्यू होगी देखो वो किसके इक्वल होगी, concentration of H plus into O H minus, ठीक है। तो इसको ऐसे लिखते हैं, concentration of H plus into concentration of O H minus upon concentration of H two. जैसे मैंने आपको बताया वाटर एक बहुत ही वीक इलेक्ट्रोलाइट होता है, आप अभी आगे चल के देखोगे भी। तो C माइनस सी अल्फा को अप्रोक्सीमेटली वापस से C लिख देते हैं।
ठीक, इसका मतलब ये जो वाटर की कंसंट्रेशन थी इस पर कोई फर्क नहीं पड़ने वाला है, तो ये एक कांस्टेंट वैल्यू है। आयनाइजेशन कांस्टेंट तो इक्विलिब्रियम कांस्टेंट है, इक्विलिब्रियम कांस्टेंट तो अपने आप में एक कांस्टेंट होता है। तो हम क्या करेंगे, इस कांस्टेंट को इसके साथ फिक्स कर देते हैं, क्लब कर देते हैं। तो हमारा एक्सप्रेशन क्या बन जाएगा, देखो K I into concentration of H two O is equals to concentration of H plus into concentration of O H minus, ये बनेगा। अब देखो ये भी एक कांस्टेंट, ये भी एक कांस्टेंट, बताओ कांस्टेंट इंटू कांस्टेंट क्या बन जाएगा, हाँ एक नया कांस्टेंट बन जाएगा। तो इन दोनों को क्लब करके हम एक नया कांस्टेंट बनाते हैं जिसे हम बोलते हैं के डब्ल्यू। अब बताओ के डब्ल्यू की वैल्यू किसके इक्वल हो जाएगी, concentration of H plus के into concentration of O H minus के। और ये जो के डब्ल्यू बना इसे हम बोलते हैं आयोनिक प्रोडक्ट ऑफ वाटर। क्या बोलते हैं, आयोनिक प्रोडक्ट ऑफ वाटर। तो आप ध्यान दें, इस आयोनिक प्रोडक्ट ऑफ वाटर में वाटर का आयनाइजेशन कांस्टेंट और वाटर की कंसंट्रेशन दोनों इसी के अंदर इंक्लूडेड हैं, क्योंकि ये कांस्टेंट है, ये कांस्टेंट है, कांस्टेंट को कांस्टेंट में मिलाकर हम एक नया कांस्टेंट। आप लोग बोलोगे सर इक्विलिब्रियम तो आपने सिखाया था कि जब लिक्विड है तो उसकी कंसंट्रेशन वन ले लेना। याद करो मैंने ये सिखाया था कि वो कांस्टेंट होती है, उसको हम इक्विलिब्रियम कांस्टेंट में मिला लेते हैं, इसलिए वन ले लेते हैं। ये बहुत अच्छे से मैंने सिखाया था। अब आप मुझ पर उंगली नहीं उठा सकते, मैं आप पे उंगली उठा सकता हूँ, समझ गए। तो ये आपके पास इंपॉर्टेंट चीज आ गई। अब देखो ये समझ गए, लॉजिक वाली बात है, ठीक है, पता लग गया। अब हमें काम में लेना है ये, दिस इज इंपॉर्टेंट। तो ये आपका आयनिक प्रोडक्ट ऑफ वाटर है जिसकी value H plus into O H minus करता है। हमारे पास एक रिलेशन आ गया वाटर के लिए कि के डब्ल्यू इक्वल टू क्या होता है, H plus into O H minus होता है। अब अगर हम यहाँ पर बात करें 25 डिग्री सेल्सियस पर, किस पर, 25 डिग्री सेल्सियस, 25 डिग्री सेल्सियस पर फॉर न्यूट्रल वाटर। तो बताओ न्यूट्रल वाटर क्या होता है, न्यूट्रल वाटर है तो उसके लिए H plus और OH माइनस दोनों की ही वैल्यू किसके बराबर होती है, ten to the power minus seven molar के। और अगर न्यूट्रल नहीं हो तो, तो ऑब्वियसली अगर एसिडिक है तो H plus ज्यादा होगा और बेसिक है तो OH माइनस ज्यादा होगा, यही फर्क होगा। तो न्यूट्रल वाटर के लिए वैल्यूज लिखूं तो बताओ Kw की वैल्यू कितनी बन जाती है, concentration of H plus into concentration of OH minus is equals to ten to the power minus fourteen. लेकिन ध्यान रखना ये वैल्यू सिर्फ और सिर्फ कहां पर है, valid at 25 degree Celsius, ten to power minus fourteen. K W equal to H plus into O H minus तो हर टेम्परेचर पर वैलिड है, लेकिन इसकी value ten to the power minus fourteen सिर्फ और सिर्फ कहां पर आएगी, 25 डिग्री सेल्सियस पर आएगी। समझ गए आप मेरी बात को? चलिए बहुत ही बढ़िया, समझ गए तो और चीजें सिखाता हूं मैं आपको। ध्यान दें, ये जो आपका के डब्ल्यू है, K W is a true equilibrium constant, is a true equilibrium constant and increases with increase in temperature. तो ये एक ट्रू इक्विलिब्रियम कांस्टेंट है और इसकी वैल्यू टेम्परेचर बढ़ाने के साथ बढ़ती है। सेम एक्सप्रेशन को फॉलो करता है जैसा हम केमिकल इक्विलिब्रियम में करते थे, log K T two upon K T one is equals to delta H upon two point three zero three R into one upon T one minus one upon T two. तो ये हम लोग केमिकल इक्विलिब्रियम पढ़ चुके हैं। जैसे केमिकल इक्विलिब्रियम में इक्विलिब्रियम कांस्टेंट का वेरिएशन होता है, एग्जैक्टली वैसे ही क्या होता है, यहाँ पर भी वेरिएशन होता है। समझ गया आप मेरी बात को? तो सबसे इंपॉर्टेंट चीज जो आपने यहाँ पर सीखी वो है K W. K W equal to H plus into O H minus होता है। और अगर आप 25 डिग्री पे बात कर रहे हो तो के डब्ल्यू की value ten to the power minus fourteen होगी। अगर आप टेम्परेचर 25 डिग्री सेल्सियस से बढ़ाना शुरू करोगे तो के डब्ल्यू की वैल्यू भी क्या होगी, बढ़ना शुरू हो जाएगी। चलिए बहुत अच्छी बात है। अब अगर एक बार आपको के डब्ल्यू पता लग गया, आप यहां से वाटर की डिग्री ऑफ आयनाइजेशन निकाल सकते हो। क्या निकाल सकते हो? तो याद वाद नहीं रखनी, देखें सुने पढ़ें और भूल जाएं। अगर आप डिग्री ऑफ आयनाइजेशन, भाई मैंने आपसे कहा था ना कि वाटर को हमने एक वीक इलेक्ट्रोलाइट कंसिडर किया है, तो मैं आपको बता रहा हूं क्यों किया है। Degree of ionization of water, alpha निकालते हैं। चलो तो कैसे निकालेंगे? वाटर के लिए के डब्ल्यू की वैल्यू कितनी हो गई, concentration of H plus into concentration of O H minus, और 25 डिग्री सेल्सियस पर ये वैल्यू ten to power minus fourteen है। तो देखो H plus की वैल्यू कितनी है, सी अल्फा, ये रही। OH माइनस की वैल्यू भी कितनी है, सी अल्फा। तो C alpha into C alpha हो गया सी अल्फा स्क्वायर। तो सी अल्फा की वैल्यू आ जाएगी ten to the power minus one. अभी आपने देखा सी की वैल्यू तो है थाउजेंड बाई एटीन, तो देखो यहां से आप वाटर का अल्फा निकाल लो, 18 को इधर भेजो, ये बन जाएगा 18 into ten to the power minus ten. अरे बाप रे, इतनी कम, कितनी कम है देखो, है ना। अगर आप इसको परसेंटेज में लिखना चाहो, एक काम करो, एक पॉइंट इधर शिफ्ट कर दो, तो 1.8 into ten to power minus nine. अगर आप परसेंटेज में लिखना चाहो, परसेंटेज आयनाइजेशन, तो इसको 100 से और मल्टीप्लाई कर दो, तो वो कितना आ जाएगा, 1.8 into ten to the power minus. दिख रहा है इसका डिग्री ऑफ आयनाइजेशन कितनी कम है, इसलिए वाटर को हम क्या कंसिडर करते हैं, एक वीक इलेक्ट्रोलाइट कंसिडर करते हैं। समझ गए? तो वाटर की डिग्री ऑफ आयनाइजेशन याद नहीं रखनी है, कभी पूछ ले तो भाई आपको ये पता है, ये आयनाइजेशन लिखो, C alpha C alpha, value रखो, अल्फा अपने आप चल के आपके पास पहुंच जाएगा। समझ में आ गया? चलिए आप फटाफट इसे कॉपी करें, मैं भी एक मिनट का रेस्ट लेता हूं, फिर हम शुरू करते हैं पीएच स्केल के साथ। नाम आपने जरूर सुना होगा, कैसे यूज करते हैं, क्या होता है, बनाते हैं और फिर उसको यूज करना भी सीखते हैं।
चलिए तो बढ़ते हैं आगे और देखते हैं अपना अगला topic that is called pH scale. तो देखें पीएच स्केल क्या है और कैसे हम पीएच स्केल को डिफाइन करते हैं, हम पीएच को कैसे कैलकुलेट करते हैं, ठीक है। तो बचपन से आप पढ़ते आए हो पीएच क्या होती है। पीएच को हम सिंपली बोलते हैं, it is called as negative logarithm, negative logarithm of H plus ion concentration in a dilute solution. ये बड़ा इंपॉर्टेंट है, ये जब फॉर्मूला लिखते हो ना, ये डाइल्यूट सोल्यूशन के लिए होता है। एक्चुअली ना इसकी डेफिनेशन ये नहीं होकर एक्टिविटी ऑफ H plus लिखते हैं। इसकी जो स्टैंडर्ड और एक्चुअल डेफिनेशन है वो ये होती है कि it would be the negative logarithm, negative logarithm of activity of H plus in a dilute solution. ये डाइल्यूट सोल्यूशन क्या होते हैं? जिनकी कंसंट्रेशन वन मोलर से कम होती है, ठीक है। तो इसकी डेफिनेशन में कुछ चेंजेस होते हैं बट आपके काम नहीं आते हैं, इसलिए मैं आपको बता भी नहीं रहा हूँ, आप सिर्फ काम की चीज़ पे फोकस करें, ठीक है। तो आप ये समझना एक्टिविटी का मतलब क्या है। एक्चुअली अगर हम पीएच लिखेंगे तो पीएच में ना पी जो होता है वो एक मैथमेटिकल ऑपरेटर होता है। पी का मतलब होता है minus log of H plus, log to the base ten, और यहाँ आएगी एक्टिविटी ऑफ H plus, ठीक। मैं यहाँ पर डायरेक्टली कंसंट्रेशन क्यों नहीं लिख रहा हूँ आप समझना, क्योंकि अगर मैं डायरेक्टली पीएच को माइनस लॉग H plus लिख दूं डायरेक्टली, वैसे फॉर्मूला यही आएगा फाइनली भी, पर आप लॉजिक समझो, तो इस H plus की कंसंट्रेशन क्या यूनिट क्या होगी, मोल पर लीटर। तो देखो पीएच की यूनिट बन जाएगी log of mole in plus log of litre, ये पॉसिबल ही नहीं है। पीएच तो एक नंबर है, यूनिटलेस क्वांटिटी है। तो आप समझें इसी चीज को जो मैं समझाना चाह रहा हूँ। एक्चुअली ये यूनिटलेस होता है, इसी को समझा रहा हूं मैं आपको कि हम इसे एक्टिविटी लेते हैं। ये जो एक्टिविटी ऑफ H plus होगी ना, एक्टिविटी ऑफ H plus, वो होती है concentration of H plus upon standard concentration C naught. C naught को हम बोलते हैं स्टैंडर्ड कॉन्सेंट्रेशन, और स्टैंडर्ड कॉन्सेंट्रेशन होती है वन मोलर। कितनी होती है? वन मोलर। तो देखो अगर किसी सोल्यूशन में H plus की कंसंट्रेशन पॉइंट फाइव है, कितनी है? पॉइंट फाइव, तो उसको वन से डिवाइड कर दो, पॉइंट फाइव ही आएगा, तो वैल्यू में कोई फर्क नहीं आएगा। लेकिन देखो इसकी यूनिट भी मोल पर लीटर और इसकी यूनिट भी मोल पर लीटर, मोल पर लीटर से मोल पर लीटर कैंसिल हो जाएगा, और ये जो एक्टिविटी है ये कैसी हो जाएगी, यूनिटलेस। और इसीलिए हम ये बोल पाएंगे कि हमारी पीएच भी कैसी होती है, यूनिटलेस होती है। तो अल्टीमेटली अब जो आपकी एक्टिविटी है, एक्टिविटी की वैल्यू एक्चुअली वापस से कंसंट्रेशन ऑफ H plus के इक्वल ही आएगी, बस डिफरेंस इतना होगा कि जो एक्टिविटी है ये कैसी क्वांटिटी होगी, यूनिटलेस होगी। तो इसलिए अब हम इसको ट्रांसफॉर्म करके लिख सकते हैं pH is equals to minus log of concentration of H plus.
लेकिन आप ये ध्यान रखें, ये फॉर्मूला सिर्फ डाइल्यूट सॉल्यूशंस के लिए ही वैलिड होता है। एक्चुअली कंसंट्रेटेड सॉल्यूशन के लिए आपके सिलेबस में नहीं है, बस बता देता हूँ। फॉर कंसंट्रेटेड सॉल्यूशन जो एक्टिविटी होती है ना, A activity of H plus, वो होती है gamma into concentration of H plus, gamma into concentration of H plus upon C naught. तो यहाँ गामा का टर्म आ जाता है, इसको हम एक्टिविटी कोएफिशिएंट बोलते हैं। तो एक कंसंट्रेटेड सोल्यूशन के लिए पहले आपको गामा की वैल्यू पता होनी चाहिए, गामा से आप एक्टिविटी निकाल के यहाँ रखोगे, ठीक है। चलिए, तो ये तो हो गई लॉजिक की बात। अब सिंपल सी बात वही जो आप बचपन से पढ़ते हो वही फॉर्मूला है, बस डिफरेंस समझ में आ गया कि यूनिटलेस क्यों होता है। तो अब अगर आपको किसी सोल्यूशन के अंदर H प्लस आयन की कंसंट्रेशन पता है तो आप उसकी क्या कैलकुलेट कर सकते हो, पीएच। देखो ये P जो है मैथमेटिकल ऑपरेटर है, आप जिसके आगे P लगा दोगे, जैसे आपने H प्लस कंसंट्रेशन के आगे P लगाया तो ये हो गया पीएच, तो पीएच किसके इक्वल हो गया, minus log of H plus. ऐसे ही आप POH भी लिख सकते हो, क्या लिख सकते हो, POH। बताओ POH किसके इक्वल हो जाएगा, हाँ ये बन जाएगा minus log of OH minus के इक्वल। ऐसे ही आप pKa लिख सकते हो, pKa किसके इक्वल होगा, माइनस लॉग ऑफ Ka के इक्वल होगा। इसी तरह आप pKb लिख सकते हो, वो किसके इक्वल होगा, माइनस लॉग Kb के इक्वल होगा। तो जिसके आगे आपने P लगा दिया उसके आगे माइनस लॉग लग जाएगा, वो नेगेटिव लॉग में कन्वर्ट हो जाएगा। चलिए बहुत ही बढ़िया, एक चीज तो ये आ गई। दूसरा, यहाँ आपको लॉग वैल्यू से खेलना आना चाहिए, तो मैं थोड़ी देर में बताऊंगा, बट अभी तो हम पीएच स्केल बनाते हैं। तो देखो आपने सीखा है, आपने सीखा है कि फॉर वाटर, तो किसी भी गिवन टेम्परेचर पर वाटर के लिए, है ना, एट अ गिवन टेम्परेचर, तो अभी भी आपने देखा K W is equals to किसके इक्वल होता है, H plus into O H minus के, सही है। तो अब मैं क्या कर रहा हूँ, दोनों तरफ लॉग ले रहा हूँ, तो दोनों तरफ लॉग लो, तो देखो log of K W is equals to ये बन जाएगा log of concentration of H plus into concentration of O H minus. तो लॉग वैल्यूज निकालना तो हम केमिकल काइनेटिक्स में भी सीख चुके हैं, बट फिर भी मैं आपको दोबारा बता दूं, मैथ्स के सिंपल से रूल हैं जो आपको भी आना चाहिए, क्या ना, neet में भी काम में आते हैं, फिजिक्स में पढ़ते हो। लॉग ए इंटू बी क्या होता है, हाँ very good, log A plus log B, तो इसको आप इसको कितना लिख दोगे, लॉग ए, तो लॉग ए कितना हो गया, log of H plus plus log B, तो वो हो गया लॉग ऑफ ओ एच माइनस। होगा क्या, होगा। अब आप दोनों तरफ क्या करो, माइनस लगा दो, तो माइनस का साइन लगा दो, ये बन जाएगा minus of log K W is equals to, देखो ये बन जाएगा minus of log H plus ठीक है, ये भी माइनस बन जाएगा, पर एक काम करो इसको प्लस ही रहने दो और माइनस को अंदर भेज दो, minus of log O H minus, बोलो ऐसा लिख सकता हूँ। तो अगर मैं ऐसा लिख सकता हूँ तो आप देखो ये वैल्यू क्या बन जाएगी, हाँ पी एच, ये वैल्यू क्या बन जाएगी पी ओ एच, और ये वैल्यू क्या बन जाएगी पी के डब्ल्यू। तो यहाँ से हमारे पास एक बहुत ही सिंपल सोल्यूशन आया कि किसी भी सोल्यूशन के लिए, एक्वा सोल्यूशन के लिए आप पी एच प्लस पी ओ एच की वैल्यू कितनी लिख सकते हो, पी के डब्ल्यू। अब ये एक जनरल फॉर्मूला है जो हर टेम्परेचर पर वैलिड है, वैलिड एट ऑल टेम्परेचर्स। अगर आप स्पेसिफिकली टेम्परेचर को 25 डिग्री सेल्सियस लिख दो, कितना लिख दो, 25 डिग्री सेल्सियस, तो 25 डिग्री सेल्सियस पर हम सभी जानते हैं, हमने थोड़ी देर पहले कैलकुलेट की थी, के डब्ल्यू की वैल्यू 10 टू द पावर माइनस फोर्टीन आएगी। इसका आप नेगेटिव लॉग लो, तो ध्यान से देखना, P K W is equals to minus log K W ten to power minus fourteen. ये लॉग की प्रॉपर्टी है, लॉग के अंदर टर्म के ऊपर जो पावर होती है वो आगे आ जाती है, तो माइनस फोर्टीन आगे आएगा तो माइनस माइनस क्या हो जाएगा, प्लस। तो पी के डब्ल्यू की वैल्यू आपको कितने मिल जाएगी, 14 मिलेगी। तो अब आपके पास P H plus P O H की वैल्यू कितनी आ जाएगी, 14। लेकिन ये वैल्यू सिर्फ और सिर्फ कब अप्लीकेबल है या कब वैलिड है, वैलिड एट 25 डिग्री सेल्सियस। इसके लिए वाटर का न्यूट्रल होना जरूरी नहीं, नहीं नहीं नहीं, ये दिमाग में रखना। हाँ, वाटर न्यूट्रल होगा तब पीएच और पीओएच की वैल्यू बराबर आ जाएगी, लेकिन अगर वाटर न्यूट्रल नहीं है तो पीएच के लिए ज्यादा आएगी, पीओएच के लिए कम आएगी। लेकिन हाँ, एडजस्ट होकर दोनों का सम हमेशा कितना आएगा, 14 25 डिग्री सेल्सियस पर और पीकेडब्ल्यू के इक्वल किसी और टेम्परेचर पर। तो अब इन रिलेशंस को यूज करके, इन रिलेशंस को यूज करके हम एक स्केल बनाएंगे जिसे हम पीएच स्केल के नाम से जानते हैं। तो ध्यान से देखें, ध्यान से आपने देखा कि पीएच प्लस पीओएच की वैल्यू जो है वो पीकेडब्ल्यू के इक्वल है। तो आप देखो पीएच की मिनिमम वैल्यू हो सकती है जीरो, कितनी हो सकती है, जीरो। तो आपका यहाँ एक स्केल बनेगा जो कि कहां से शुरू होगा, जीरो से शुरू होगा, ठीक है, ये जीरो है और जीरो से लेकर ये वैरी करेगा कहां तक, 14 तक। पीएच की मैक्सिमम वैल्यू पीकेडब्ल्यू के, सॉरी 14 लिख दिया, पीकेडब्ल्यू के इक्वल, ये वैल्यू कितनी आ जाएगी, पीकेडब्ल्यू के इक्वल आ जाएगी। जब पीओएच जीरो हो जाएगा तो पीएच पीकेडब्ल्यू के इक्वल हो जाएगा। और जब पीएच और पीओएच बराबर हो जाएंगे, भाई हम समझते हैं अच्छे से कि फॉर न्यूट्रल सोल्यूशन, अगर आप देखो यहीं पे लिख लेता हूं, चलो, for neutral solution, neutral solution, तो न्यूट्रल सोल्यूशन के लिए H प्लस और OH माइनस बराबर होंगे। अगर H प्लस OH माइनस बराबर होंगे तो बताओ पीएच की वैल्यू किसके इक्वल होगी, POH।
और यहाँ देखो पीएच पीओएच को रख दो तो 2 pH equal to pKw, उस टाइम पर पीएच के लिए कितनी आ जाएगी? pKw by two. तो यहाँ पर जो मिड पॉइंट बनेगा वो बनेगा pKw by two के इक्वल। यह है आपका जनरल स्केल, समझना। अब अगर सोल्यूशन की पीएच pKw by two से कम है तो ये रेंज एसिडिक होगी, उस केस में पीएच की वैल्यू पीओएच से कम आएगी, ठीक है, ये आप ध्यान रखना। ये न्यूट्रल है, इसके इधर क्या होता है? बेसिक रेंज होती है। तो ये स्केल आपका किसी भी टेम्परेचर पर वैलिड है, एट ऑल टेम्परेचर्स। आपको उस गिवन टेम्परेचर पर सिर्फ पीकेडब्ल्यू की वैल्यू रखनी है। अब जैसे, अब जैसे हम बात कर लें 25 डिग्री सेल्सियस पर, तो अब तो ये गांव का बच्चा बच्चा जान चुका है कि 25 डिग्री सेल्सियस पर पीकेडब्ल्यू की वैल्यू कितनी होती है? 14 होती है ना, 14। तो अब आपका जो स्केल है वो कहां से कहां वेरी करेगा? हाँ, 0 से 14 वेरी करेगा। और बताओ इसका जो मिड पॉइंट होगा वो किस पर आएगा? 7 पे। तो 7 से कम है तो सोल्यूशन आपका कैसा होगा? एसिडिक। और 7 से ज़्यादा है तो सोल्यूशन कैसा होगा? बेसिक होगा। तो इस तरह से आप ये देखकर बता सकते हो कि आपका सोल्यूशन एसिडिक कब होगा और बेसिक कब होगा। जब पीएच 7 से कम है तो सोल्यूशन एसिडिक होगा और 7 से ज़्यादा है तो बेसिक। लेकिन कब? जब टेम्परेचर 25 डिग्री सेल्सियस। स्केल 0 से 14 सिर्फ और सिर्फ तब वेरी करेगा जब टेम्परेचर 25 डिग्री सेल्सियस है। मान लो, मान लो मैं आपको वैल्यू दूं कि एट, एट 62 डिग्री सेल्सियस अगर मैं आपसे कहूं तो Kw की वैल्यू 10 टू द पावर माइनस थर्टीन हो जाती है। अब देखो टेम्परेचर बदला, टेम्परेचर बदला तो Kw की वैल्यू बदल गई। ध्यान से सुनना, एक तरह के क्वेश्चन यहाँ पे बनते हैं। अब Kw के लिए ten to power minus thirteen है तो भैया PKW कितना हो जाएगा? हाँ 13। अब आपका स्केल 0 से लेकर कहां तक वेरी करेगा? 13 तक। और बताओ अब जो आपका मिड पॉइंट आएगा, मिड पॉइंट वो कितना आएगा? वो आएगा 6.5। अब इधर सोल्यूशन कैसा होगा? एसिडिक। और इधर सोल्यूशन क्या होगा? बेसिक। तो यहां पर कभी-कभी आपकी भावनाओं से खेलने वाले क्वेश्चन बोलता है, बोल देता है कि at 62 degree Celsius pH of water is 6.5, comment on its nature. आपको वाटर के नेचर पे कमेंट करना है। करो भाई कमेंट, कैसा होगा? हाँ न्यूट्रल होगा। क्यों एसिडिक क्यों नहीं होगा? पीएच तो 6.5 हो गई ना। अरे पीएच 6.5 अगर 25 डिग्री पर होती तो एसिडिक होता, ये तो 62 डिग्री बोला ना, 62 डिग्री पर मिड पॉइंट 6.5 हो गया। भाई टेम्परेचर बढ़ाने पर P K W, K W की वैल्यू बढ़ी, के डब्ल्यू बढ़ा तो पी के डब्ल्यू कम हो गया, तो आपका स्केल छोटा हो गया। यहां पर पीएच 6.5 क्यों आई? क्योंकि स्केल छोटा हो गया। ये स्केल 0 से 14 वेरी कर रहा था पहले, अब स्केल सिर्फ 0 से कहां वेरी कर रहा है? 13। तो 6.5 मिड पॉइंट आ गया है। वाटर अब भी कैसा रहेगा? न्यूट्रल। लेकिन पीएच 6.5 क्यों आ रही है? क्योंकि आपका स्केल क्या हो गया है? श्रिंक हो गया है, वाटर का नेचर चेंज नहीं हुआ है।
समझ में आ रही है बात? तो आप ध्यान रखना, कई बार आपको कई बुक्स में, मटेरियल में क्वेश्चंस मिलेंगे जहां पर आप भावना में बह जाते हैं। टेम्परेचर बढ़ाने पर अगर पीएच कम हो रही है उसका रीजन स्केल का श्रिंक होना है, नेचर बदलना नहीं। चलिए उसके अलावा आपको कुछ लॉग वैल्यूज यूज करना सिखाऊं जो आपके यहाँ पे काम में आएगी। Log values, anti log values दोनों आपको यूज करनी आनी चाहिए। तो देखिए ध्यान से, मैथ्स के कुछ लॉगरिथमिक ऑपरेशन लिख रहा हूं मैं, ठीक है। चलिए सबसे पहली चीज जो भी हम यूज भी कर चुके हैं, अगर आपके पास कोई दो वैल्यूज मल्टीप्लाई रही लॉग ए इंटू बी, तो वो किसके इक्वल होती है, log A plus log B के। एंड अगर आपके पास लॉग ए अपॉन बी है तो बताओ वो किसके इक्वल होता है, log A minus log B. ये आप जानते हो अच्छे से, ठीक है ना। अच्छा, उसके अलावा लॉग की कुछ वैल्यूज जो आपको ध्यान रखनी है, एक आपको याद रखनी है लॉग टू की वैल्यू है ना, लॉग टू द बेस टेन, तो इसके लिए होती है zero point three zero one zero, पर हम पॉइंट थ्री ही ले लेते हैं, ठीक है। लॉग थ्री की वैल्यू जो होती है, बेस टेन है सबका, वो ज़ीरो पॉइंट फोर सेवन होती है। अगर आपसे मैं लॉग फाइव की वैल्यू की बात करूं वो ज़ीरो पॉइंट सिक्स नाइन नाइन होती है वैसे तो, जिसे हम लोग ज़ीरो पॉइंट सेवन ले लिया करेंगे। इसी तरह आपको एक लॉग सेवन और याद रख लेना चाहिए। वैसे मैं आपको बता दूं, आपको लॉग वैल्यू याद रखने की जरूरत नहीं है क्योंकि एग्जाम में आपको लॉग वैल्यू दी जाएगी हमेशा, ठीक है। बट स्टिल चैप्टर में हमें यूज़ करनी थी, आपको यूज़ करते करते अपने आप याद हो जाएगी, लोड लेने की जरूरत नहीं है, ठीक है। अब आप इनसे कोई भी गिवन लॉग वैल्यू निकाल सकते हो। देखो जैसे मान लो मेरे पास लॉग निकालना है मुझे 15 का एक बार के लिए, तो ये क्या बन जाएगा, लॉग फाइव इंटू थ्री। तो ये प्रॉपर्टी यूज करो तो ये बन जाएगा लॉग फाइव प्लस लॉग थ्री। तो log five plus log three, log five की वैल्यू है पॉइंट सेवन और लॉग थ्री की वैल्यू है पॉइंट फोर सेवन, ऐड कर दो वन पॉइंट वन सेवन। कई बार आपको अजीब अजीब सी वैल्यूज मिल जाएंगी। मान लो आपको वैल्यू मिल गई लॉग लेट से ट्वेंटी नाइन, अब इसको आप फैक्टर्स में ब्रेक नहीं कर सकते तो आप अप्रोक्सीमेशन का मेथड लगा सकते हो। आप क्या कर सकते हो, या तो आप ऐसा देख लो कि आ, इनको ना अलग अलग, जैसे आप इसको देखते तो या तो ऐसा कर सकते हो लॉग ट्वेंटी, जैसे लॉग थर्टी होता है, ठीक है, तो लॉग थर्टी जब आप लिखते हो तो उसे आप क्या लिख सकते हो, लॉग थ्री इंटू टेन लिख सकते हो ना। तो ये क्या बन जाएगा, लॉग थ्री प्लस लॉग टेन, ऐसा लिख लेते हो। तो आप लॉग थर्टी के लिए निकाल लो, देखो कितनी आ जाएगी वन पॉइंट फोर सेवन। इसकी वैल्यू वन पॉइंट फोर सेवन से थोड़ी सी ही छोटी आएगी, तो आप अप्रोक्सीमेशन लगाकर काम कर सकते हो। वो जब क्वेश्चंस आएंगे तो मैं आपको उसके थ्रू यूज़ करना सिखाऊंगा, ठीक है। चलिए बहुत ही बढ़िया, तो हम अप्रोक्सीमेशन से काम चला लिया करेंगे वहाँ पर, आप बिल्कुल भी लोड ना लें, सारी चीज़ें मैं आपको सिखाऊंगा। कभी कभी आपको पावर्स में खेलना होता है, तो ये ध्यान से देखना।
जो इस चैप्टर में काम में आ रहा है वही चीज मैं ले रहा हूं। कभी कभी आपको ऐसा लिखा मिलेगा log A into ten to the power minus B, और आपको इसका माइनस लॉग लेना पड़ेगा। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, वैसे तो आप यूज करते करते सीख जाओगे, बट आप देखो इसको मैं अगर आपको सॉल्व करके दिखाऊं, मैं आपको पहले बताता हूं, ये वैल्यू बनेगी b माइनस लॉग ए। ये आपको इस फॉर्म में याद रखना है, वो यूज करते करते याद हो जाएगा, ठीक है। तो आप देखो दोनों साइड नेगेटिव लॉग लो, तो माइनस को तो बाहर रख लो, लॉग ए इंटू बी क्या बनता है, देखो log A plus log B, ठीक है। लॉग की प्रॉपर्टी पावर को आगे ले आओ, तो देखो ये बन जाएगा minus of log A minus B log ten. तो देखो लॉग टेन तो वन होता है, तो आप ये तो वन हो गया, माइनस को अंदर भेजो, माइनस माइनस प्लस, तो ये वैल्यू अपने आप ही क्या बन गई, देखो बी माइनस लॉग ए। तो ये आपके बहुत काम में आने वाला है, बहुत काम आने वाला है। कई बार आप, जैसे मैं आपको एक वैल्यू देता हूँ, जैसे 1.8 point eight into ten to power minus five, ये इस चैप्टर में बहुत काम में आएगी, लिखते जाओ, याद नहीं रखना है। तो जैसे ही आप इसका नेगेटिव लॉग लोगे, तो नेगेटिव लॉग लिखोगे ना, तो आप डायरेक्ट फॉर्म यूज करो, देखो क्या बन जाएगा five minus log one point eight, ये वैल्यू 4.74 आती है। क्या आती है, 4.74 आती है, आपको रट लेनी है। हाँ, ये सबसे ज़्यादा काम आती है इस चैप्टर में 90% टाइम्स, इसलिए आपको ध्यान रखनी है, ठीक है। मान लो आपके पास लिखा हुआ है three into ten to power minus five और आप इस, आपको इसका माइनस लॉग लेना है, तो वो क्या बन जाएगा फाइव माइनस लॉग थ्री, समझ रहे हो। Seven into ten to power minus two, negative log क्या बन जाएगा, हाँ टू माइनस लॉग सेवन, समझ रहे हो, कर सकते हैं। चलिए, तो एक तो आपको ये फॉर्मूला करना, कई बार आपको ना एंटी लॉग भी सॉल्व करना पड़ता है। क्या सॉल्व करना होता है, एंटी लॉग। तो एक बार आप फटाफट से कॉपी करो, फिर मैं आपको यहीं बताऊं, चलो जगह है मेरे पास आगे, हाँ है, तो मैं आपको अब एंटी लॉग भी सॉल्व करना सिखाता हूँ यहीं पे, आप लिख लेना मेरे साथ साथ में। एंटी लॉग कैसे सॉल्व करते हैं, how to solve anti log. Again जैसे मैं आपको बोल रहा हूँ, कोई खतरनाक सा एंटी लॉग होगा ना तो वो आपको देगा, बट स्टिल खतरनाक भी आप सॉल्व कर सकते हो। ध्यान से देखना, अगेन हमें नेगेटिव वाले सॉल्व करने होंगे, तो आप समझना, मान लो मेरे पास लॉग ए की वैल्यू आई कुछ माइनस थ्री पॉइंट फोर, ऐसा मान लेता हूँ। अब मुझे इसका एंटी लॉग लेना है, तो एंटी लॉग लेते हैं तो लॉग को इधर भेजते हैं, तो देखो जो ए है उसकी वैल्यू क्या बन जाएगी, ten to the power minus three point four. ये आप बहुत ध्यान से देखना, ये पॉजिटिव में होता तो आप आराम से सॉल्व कर सकते हो, नेगेटिव में आपको क्या करना पड़ेगा, ये जो माइनस थ्री पॉइंट फोर है इसको आप ऐसे लिख दो प्लस की फॉर्म में, minus four plus zero point six लिख सकता हूं ना। अब पावर्स को अलग अलग कर दो तो ये बन जाएगा ten to the power minus four into ten to the power zero point six.
अब ये वैल्यू मैं कहाँ से लाऊं, तो ये हम जुगाड़ से लाएंगे अप्रोक्सीमेशन से। अप्रोक्सीमेशन से कैसे भाई, ये तो गांव का बच्चा बच्चा जानता है कि ten to the power point five कितना होता है, रूट टेन, और रूट टेन की वैल्यू होती है थ्री पॉइंट वन थ्री। अब अगर ten to power point five three point one three है, हाँ, तो ten to power point six three point one three से थोड़ा सा क्या होगा, बड़ा। तो मान लो इसके लिए थ्री पॉइंट थ्री हो जाएगी या थ्री पॉइंट टू मान लेते हैं, तो वैल्यू बन जाएगी three point two into ten to the power minus four approximately. समझ पा रहे हैं? तो इस तरह से हम एंटीलॉग सॉल्व किया करेंगे। आप बिल्कुल लोड ना लें, जैसे जैसे वैल्यूज आएगी मैं आपको सॉल्व करके दिखाऊंगा और आप भी इसके अंदर परफेक्ट होते जाओगे। तो अभी इसको मैंने समझा दिया एक बार कैसे यूज करते हैं, जब यूज करेंगे तब आपको वहां पर और क्लैरिटी आ जाएगी। क्लियर? चलिए कॉपी करें, फिर चलते हैं आगे और अब एंटर करते हैं अलग अलग केसेस में पीएच कैलकुलेट करने की तरफ। चलिए तो आज शुरू करते हैं बड़े इंपॉर्टेंट और इस चैप्टर के सबसे बेस लाइन के साथ, that is calculation of pH. तो हम अलग अलग केसेस के अंदर पीएच को कैलकुलेट करना सीखेंगे। देखें ये कई लोगों के लिए फोबिया होता है, पर बहुत ही सिंपल सी बात है। एक चीज़ का ध्यान रखना, जब भी कभी भी किसी भी सोल्यूशन की पीएच कैलकुलेट करनी है, आपको कुछ नहीं, H प्लस ढूंढ के लाना। कहीं से भी H प्लस आयन ढूंढ लाओ, और कहीं से मतलब ये नहीं कहीं से उठा के ले आए, क्वेश्चन के अंदर दिए गए इंफॉर्मेशन से H प्लस आयन ढूंढो और उसका नेगेटिव लॉग निकाल लो, आपको क्या मिल जाएगी सोल्यूशन की पीएच, है ना। तो हम सबसे पहले स्टार्ट करने जा रहे हैं उन सोल्यूशंस के साथ, है ना, या फिर ऐसा बात कर लो pH of pH of strong acids, strong acids and bases. तो स्ट्रॉन्ग एसिड्स और बेसेस के लिए जब आप पीएच कैलकुलेट करने चलोगे तो बहुत आसान है। यहाँ पे कुछ अलग अलग केसेस बनते हैं, कोई थियरी नहीं है, बहुत सिंपल सी बात है। ये हम जानते हैं कि स्ट्रॉन्ग एसिड या स्ट्रॉन्ग बेस क्या होता है, सोल्यूशन में हंड्रेड परसेंट आयनाइज होता है, ठीक है। तो हम क्या करने वाले हैं, देखो मैं आसान एग्जाम्पल लेता हूँ। मान लो मेरे पास 0.1 मोलर HCl है और मुझे इसकी पीएच कैलकुलेट करनी है। क्या कैलकुलेट करनी है, पीएच। तो यहाँ से आप देखो ये जो HCl एक्वस है ये आयनाइज होगा और आयनाइज होकर क्या बनाएगा, H plus aqueous plus Cl minus aqueous. तो देखो इसकी कॉन्सेंट्रेशन अगर 0.1 मोलर है तो ये भी कितना बनेगा 0.1, ये भी बनेगा 0.1। तो बताओ H प्लस आयन की जो कॉन्सेंट्रेशन है वो 0.1 है, है? ये तो H प्लस आयन की कॉन्सेंट्रेशन है। 0.1 को देखो हम 10 to the power minus one लिख सकते हैं। अब आप इसका नेगेटिव लॉग लो, तो नेगेटिव लॉग लोगे तो pH इक्वल टू क्या बन जाएगा, minus log of H plus ten to the power minus one, minus one आगे आ गया तो pH की वैल्यू बन जाएगी वन।
क्वेश्चन खत्म है, दिख रहा है आपको? अच्छा चलो और केस देखते हैं, और केस देखते हैं, और केस देखो। मान लो आपने 0.1 मोलर HCl की जगह आपने ले लिया लेट से 0.01 मोलर NaOH। तो भाई NaOH भी एक स्ट्रॉन्ग बेस है, आप देखोगे पूरा पूरा आयनाइज होगा, अब लिखने की जरूरत नहीं है। इससे आपको H plus नहीं मिलेगा, क्या मिलेगा? OH माइनस। तो OH माइनस कितना है? 10 to the power minus two molar. लेकिन आपको तो pH बतानी है ना, तो अब दो तरीके हैं pH निकालने के। क्या है तरीका नंबर एक? तरीका नंबर एक तो ये रहा डायरेक्ट, OH माइनस आ गया तो आप इसका नेगेटिव लॉग ले लो pOH, तो जैसे नेगेटिव लॉग लोगे ये वैल्यू बन जाएगी 2। ध्यान रखना इस चैप्टर में अगर टेम्परेचर स्पेसिफाइड नहीं है तो आप उसे 25 डिग्री सेल्सियस लेकर चलोगे। कितना लेकर चलोगे? 25 डिग्री सेल्सियस। और 25 डिग्री सेल्सियस पर आप ये पढ़ चुके हो कि pH प्लस pOH की वैल्यू कितनी होती है? 14। तो pH के लिए 2 यहाँ रखो तो इस सोल्यूशन की pH आपको मिल जाएगी 12। या तो आप इसे ऐसे कर सकते हो या फिर आप चाहो तो ऐसे भी कर सकते हो। कैसे कर सकते हो भाई? आपको पता है OH माइनस है, ठीक है। हम ये जानते हैं कि एट 25 डिग्री सेल्सियस, 25 डिग्री सेल्सियस पर concentration of H plus into concentration of OH minus जो है वो 10 to the power minus fourteen होती है, होती है ना। OH माइनस के लिए उठा के यहाँ रख दो, तो जैसे रखोगे यहाँ से आपको H plus की वैल्यू मिल जाएगी 10 to the power minus twelve. और अगर ये 10 टू पावर माइनस ट्वेल्व है तो बताओ pH की वैल्यू कितनी मिल जाएगी? 12। ऐसे कर लो, ऐसे कर लो, आंसर आपको क्या मिलने वाला है? सेम मिलने वाला। मान लो आपके पास इसकी जगह कोई एक स्ट्रॉन्ग बेस होता, लेट से आपके पास 0.005 मोलर कैल्शियम हाइड्रोक्साइड होता, CaOH whole twice. अब देखो ये जो CaOH whole twice है, कुछ भी स्पेसिफाइड नहीं है ना, तो हम इसे स्ट्रॉन्ग 100% आयनाइजेशन स्ट्रॉन्ग बेस मानकर चलेंगे। तो ये टूटेगा और टूटकर क्या बनाएगा? Ca2 plus aqueous plus two O H minus aqueous बनाएगा। तो देखो इसकी कंसंट्रेशन को ऐसे लिख लेता हूँ, ये कितना है? 5 into ten to the power minus, तो उसके 5 into ten to power minus three से OH माइनस कितना मिलेगा? 2 into five into ten to the power minus three, यानी ये फिर से ten to power minus two molar आ गया। अब देखो अगर OH minus ten to the power minus two है तो POH कितना हो जाएगा? वो हो जाएगा 2, तो pH फिर से कितनी आ जाएगी? 12। तो कुछ नहीं करना होता, आपको एसिड दिया है तो एसिड को आयनाइज कर दो, स्ट्रॉन्ग एसिड अगर आपके पास है। लेकिन अब यहाँ पर एक छोटा सा केस बनता है, वो आपको ध्यान रखना होगा, समझ लो लॉजिकली, आसान तो बहुत है, आज एक बार सीख लोगे उसके बाद तो बहुत ही आसान है, ध्यान से देखना। अगला केस, ठीक है, अगला केस क्या है कि अगर आपके पास लेट से फोर्थ है ना, ten to the power minus seven molar H C L है, कितना है? फोर्थ केस ले लेते हैं इसको, ten to the power minus, क्या हो रहा है इसे आज, चलो एक और बार, <laughs> ten to the power minus seven molar H C L आपके पास। और देखो ऐसे केसेस में आपको थोड़ा सा सतर्क हो जाना पड़ेगा। वैसे मैं बता दूं ये बहुत पुराने टाइप ऑफ क्वेश्चन अब नहीं पूछे जाते हैं, पूछ ले तो आप बिना सॉल्व करे इसका आंसर दे सकते हो। अभी बताता हूं कैसे, बट एक बार ध्यान से समझ लो। एक्चुअली क्या है, यहाँ एच सी एल की कंसंट्रेशन बहुत कम आ रही है, तो ऐसे केस में आपको क्या करना पड़ेगा, आप ये जानते हो, आप ये सीख चुके हो कि वाटर जो होता है ना, वाटर वाटर जब आयोनाइज होता है तो वाटर खुद आयोनाइज होकर, हमने सीखा था देखो प्रॉपर्टीज ऑफ वाटर में कि वो around ten to power minus seven molar H plus और ten to power minus seven molar he O H minus देता है। अब आप देखो इस एसिड से जो H plus आने वाला है वो वाटर से आने वाले H plus के कंपेरेबल है, तो ऐसे केसेस में आपको वाटर का आयनाइजेशन भी कंसिडर करना होगा। तो यहाँ पे आप चाहें तो पॉइंट बना के लिख दें कि when, when concentration of acid is less than ten to the power minus six molar, then we have to, we have to consider ionization of water. अब देखो उसको कैसे कंसिडर करेंगे, ध्यान से देखना। आपको पता ही है, पहले मैं आपको लॉजिकली सिखाऊंगा, हाँ, फिर उसको टूल बनाऊंगा और फिर उसको ट्रिक बना दूंगा, ठीक है। चलिए तो ध्यान से देखिए, ध्यान से कैसे कंसिडर करेंगे भाई। ये जो वाटर आपके पास है, वाटर, वाटर एच टू लिक्विड, ये आयनाइज होकर क्या बनाता है, H plus aqueous plus O H minus aqueous. तो ये तो गांव का बच्चा बच्चा जानता है कि वाटर एक वीक इलेक्ट्रोलाइट है, और ये भी गांव का बच्चा बच्चा जानता है कि ये एक स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट है। तो अगर आप एक वीक, हाँ, एक वीक इलेक्ट्रोलाइट में आप एक स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट ऐड करो जिनमें कॉमन आयन होता है, देखो यहाँ कॉमन आयन इफेक्ट काम करेगा। तो ये HCl क्या करेगा, देखो वाटर अगर अकेला होता है ना, पहले मैं लॉजिकली चल रहा हूँ पूरा, सुनना ध्यान से, याद वाद नहीं रखना है, सुने देखें और भूल जाए। अगर वाटर अकेला होता तो वो इतना H plus generate कर देता, लेकिन HCl की प्रेजेंस में कॉमन आयन लगेगा और वाटर की डिग्री ऑफ आयनाइजेशन कम होगी। तो मान लो वाटर टूटकर कुछ X H plus और X O H minus बना रहा है, इसी सोल्यूशन में HCl भी प्रेजेंट है। HCl क्योंकि स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट है, ये 100% आयनाइज होगा, और अगर इसकी concentration ten to power minus seven molar है तो इससे H plus आपको कितना मिलेगा, H plus और OH माइनस, यहाँ से भी ten to the power minus seven और यहाँ से भी टेन। बताओ क्या करना है, हाँ है ना, टोटल H plus कितना हो जाएगा, X plus ten to the power minus seven. अब देखो हम वाटर के लिए Kw लिख सकते हैं, बताओ Kw किसके इक्वल बनेगा, concentration of H plus into concentration of OH minus, और ये value ten to power minus fourteen के इक्वल ले लूंगा। रखो वैल्यूज, बताओ H plus की वैल्यू कितनी है, तो H plus की वैल्यू अगर आप देखोगे तो वो है ten to the power minus seven plus X, OH माइनस की वैल्यू कितनी है, x is equals to ten to power minus fourteen. तो देखो यहाँ क्वाड्रेटिक बन रही है, ध्यान से देखना, x square plus ten to the power minus seven x, इसको इधर ले आओ, minus ten to power minus fourteen is equals to zero. इस क्वाड्रेटिक को सॉल्व करके हम x निकाल सकते हैं। तो x इक्वल टू क्या देखो, माइनस बी यानी minus ten to power minus seven plus, minus वाले साइन को हटा दो कि नेगेटिव वैल्यू नहीं आ सकती है, रूट बी स्क्वायर, तो बी स्क्वायर कितना होगा, ten to power minus fourteen minus four A C, four A C तो minus minus plus four into ten to the power minus fourteen upon कितना आ जाएगा, टू ए। तो देखो ten to power minus fourteen common आके बाहर आ गया, तो ten to power minus seven plus ten to power minus seven और साथ में बचेगा root five upon two. Root five two point one two के आसपास कुछ आएगा, है ना, ऐसी कोई वैल्यू आएगी, तो टू पॉइंट वन टू या टू पॉइंट टू मान लेते हैं। तो देखो यहाँ माइनस साइन रहेगा, two point two minus one is one point one, तो वैल्यू बनेगी one point one into ten to the power minus seven upon two आ गया। तो इलेवन बाई टू था, फाइव पॉइंट फाइव तो जाएगा जीरो पॉइंट फाइव के आसपास, तो जीरो पॉइंट फाइव ले लूँ, फाइव या सिक्स ले लेते हैं, into ten to power minus one. ये आ गई एच एक्स की वैल्यू, ध्यान देना ये एक्स आया। अब अगर एक्स आया तो आप इस सोल्यूशन में एच प्लस निकाल सकते हो। तो देखो एक्स की जो वैल्यू आ रही है वो कंपेरेबल है, देखो कंपेरेबल है, बहुत ज़्यादा छोटी नहीं है, इसलिए हम नेग्लेक्ट कुछ नहीं करेंगे। तो अब देखो इस सोल्यूशन का जो टोटल एच प्लस आया वो आ गया ten to the power minus seven plus ये value zero point six into ten to power minus seven. अच्छा, शुरुआत तो हमने एक चीज़ डिस्कस नहीं की, वो भी कर लेते हैं। अगर आप वाटर का आयनाइजेशन कंसिडर नहीं करते और डायरेक्ट इसकी पीएच लिखते तो वो आप सेवन लिख देते हैं, तो नहीं लिख सकते हो। क्यों? एसिड की पीएच सेवन के सेवन तो न्यूट्रल होता है, एसिड की पीएच सेवन हो ही नहीं सकती, वहीं पे आप गलत हो, सेवन से कम होगी। ये seven ten to power minus eight होगा तो आप एट नहीं लिख सकते। क्यों? क्योंकि एक स्ट्रॉन्ग एसिड बोल रहे हो, सोल्यूशन है, उसकी पीएच सात लिख दोगे तो न्यूट्रल हो गया, चाहे वो स्लाइटली एसिडिक हो पर वो एसिडिक होगा, देखना भी आप। तो आप देखो ये वैल्यू बन गई one point six into ten to the power minus seven बन गई ना। तो पीएच निकालो। अब देखो जो मैंने आपको टूल सिखाया, a into ten to power minus b, तो डायरेक्टली सेवन माइनस लॉग one point six, one point six को सिक्सटीन बाई टेन लिख दो, तो log sixteen minus log ten, minus minus plus, ये बन गया लॉग टेन। तो देखो लॉग टेन हो गया one, seven plus eight minus log sixteen, log sixteen को हम फोर की पावर टू लिख सकते हैं, पावर को आगे ले आओ, जैसा करना टू की पावर फोर लिख दो सिक्सटीन को, तो फोर आगे ले आओ तो बन जाएगा eight minus four into log two, log two होता है point three, eight minus one point two, बताओ पीएच की वैल्यू कितनी आ जाएगी, सेवन पॉइंट सिक्स पॉइंट एट।
ठीक है, वो मैंने अप्रोक्सीमेशन लिए हैं बहुत सारे, इसलिए समझ में आ रही बात आपको। तो इस तरह से आप देख रहे हो कि ten to power minus seven molar HCl की पीएच सेवन नहीं आएगी, कितनी आएगी? सेवन से स्लाइटली कम आएगी, सिक्स पॉइंट एट आएगी। ये इसको सॉल्व करने का एक्चुअल तरीका, लॉजिकल तरीका, लॉजिकल मेथड जिसे हम लोग कभी यूज नहीं किया करेंगे। तो देखें और भूल जाएं, भूल गए। चलिए अब मैं आपको सिखाता हूं इसका दिल लॉजिकल मेथड। दिल लॉजिकल मेथड क्या है? कुछ भी नहीं है भाई। आप देखो इस सोल्यूशन में इतना सा आपने समझ लिया, यहां से ये ध्यान रखना है कि HCl और H2O दो सोर्स हैं। तो बताओ HCl से H plus कितना आ रहा है? Ten to the power minus seven. और वाटर से भी मान लो H plus कितना आ रहा है? Ten to power minus seven. Add करो, बताओ टोटल H plus कितना हो गया? Two into ten to the power minus seven. इसका नेगेटिव लॉग ले लो, seven minus log two point three, answer आ गया सिक्स पॉइंट सेवन। देखो अप्रोक्सीमेटली सेम आ रहा है, ठीक। या फिर, या फिर आप डायरेक्टली लिख सकते हो, डायरेक्टली क्या लिख सकते हो ऐसे सोल्यूशन में कि जब इतनी लो कंसंट्रेशन है, at very low concentration of acid, at very low concentration of acid, strong acid, pH will be slightly less than seven. तो कभी भी ऐसे केस आ जाए तो सोचने की जरूरत ही नहीं है। मान लो आपसे बोल दूं ten to power minus eight molar H C L, pH बताओ, तो आप बोल दोगे slightly less than seven. Ten to power minus nine molar H C L, pH बताओ, स्लाइटली लेस देन सेवन। ठीक है, तो वाटर कब कंसिडर करना है? जब एसिड या बेस की concentration ten to power minus six से छोटी हो। आपने इससे पहले वाले केस देखे थे, यहां कहीं मैंने वाटर कंसिडर नहीं किया, कोई फायदा नहीं है, क्योंकि वाटर से जो H plus आएगा वो ten to power minus seven के ऑर्डर का होगा और इससे जो H plus आ रहा है वो पॉइंट वन है, ये वैल्यू इससे बहुत बड़ी है, तो वैसे भी नेग्लेक्ट होना है, इसलिए कंसिडर करने की जरूरत नहीं है। लेकिन जब स्ट्रॉन्ग एसिड की खुद की कंसंट्रेशन बहुत कम हो चुकी है तो फिर उस केस में आपको वाटर का आयनाइजेशन कंसिडर करना होगा। सेम चीज बेस के लिए है, वहां H plus की जगह आप OH माइनस यूज करो। तो बेस है तो उसकी पीएच सात से स्लाइटली ज्यादा आ जाएगी और एसिड है तो उसकी पीएच सात से स्लाइटली क्या आ जाएगी, कम आ जाएगी। कोई दिक्कत? चलिए बहुत ही बढ़िया, दिक्कत नहीं है तो अब चलते हैं अगले केस पर। अभी हमने स्ट्रॉन्ग एसिड और स्ट्रॉन्ग बेस की पीएच को अलग-अलग निकालना सीखा है। अब हम क्या कर रहे हैं, इन्हीं को मिक्स करना शुरू करते हैं। क्या करते हैं, मिक्स करते हैं। ठीक है, तो अगला जो हमारा केस है second, that would be pH of mixture of mixture of two strong acids और टू स्ट्रॉन्ग बेसिस। तो इनमें कोई फॉर्मूला नहीं है, कुछ नहीं है, नॉर्मल आपको दिमाग लगाना है। आपने दो एसिड्स को मिक्स किया, तो मैं सामने एग्जांपल ले रहा हूँ। देखिए पहला क्वेश्चन कि मान लो आपने लिया 200 ml of 0.1 molar HCl और उसके साथ आपने मिक्स कर दिया 300 ml of 0.2 molar H2SO4 को, और दोनों ही स्ट्रॉन्ग एसिड हैं, ठीक है, कंप्लीट डिसोसिएशन होता है, ये आपको दिया हुआ है क्वेश्चन में। आपको फाइनल सोल्यूशन की पीएच बतानी है, <laughs> बता दो क्या फर्क पड़ रहा है। देखो एक है HCl, भाई HCl भी H प्लस देगा और H2SO4 भी H प्लस देगा। अब इसमें ज़्यादा कुछ नहीं करना है, आपको H प्लस निकालना है, तो मोल्स में खेलो, क्योंकि जब भी ये तो हम मोल में सीख चुके हैं, जब दो सोल्यूशंस को मिक्स कर रहे हैं तो वॉल्यूम बदलेगा, तो मोल्स में आपको खेलना है। तो देखो 200 इंटू पॉइंट वन इसके हो गए 20 मिली मोल्स, 300 इंटू पॉइंट टू इसके हो गए 60 मिली मोल्स, ठीक है। तो बताओ इससे भी H प्लस आएगा, एक मोल से एक मोल आता है, 20 से 20 आ जाएगा, और इससे भी H प्लस आएगा, 60 से कितना आ जाएगा 120, क्योंकि ये अकेला दो H प्लस दे सकता है, डाइप्रोटिक एसिड है, सीख चुके हैं इस चीज़ को हम। तो बताओ इस सोल्यूशन में जो टोटल H प्लस है वो कितना आ जाएगा, this plus this that is 140 divided by volume कितना है 500, 300। अब ध्यान से देखना, ये मिलीमोल में है और ये मिलीलीटर में है, तो मिली से मिली गया, तो ये बन गया 0 से 0, सेवन बाय ट्वेंटी फाइव, ये आ गई इसकी मोलैरिटी H प्लस की आ गई। तो आपको पीएच निकालनी है ना, तो पीएच निकालने के लिए आपको इसका नेगेटिव लॉग लेना पड़ेगा। तो negative log of seven by twenty five, log low, log A upon B is log A minus log B, so minus log seven minus minus plus log twenty five. अब देखो 25 को लिख सकते हो 5 की पावर 2 बेस, तो पावर आगे तो बन जाएगा 2 log 5 minus log 7, log five point seven, seven two ज़ा one point four minus zero point eight four, तो सॉल्व कर लो 6 0.56, ये सोल्यूशन की पीएच, बस खत्म। बेस होता तो OH माइनस निकाल लेते हैं ना। इसमें एक और टाइप ऑफ क्वेश्चन बन सकते हैं। एक टाइप ऑफ क्वेश्चन ऐसा बनता है कि 200 ml of acid solution, या 200 के छोड़ो, ऐसा लिख दो आप, दोबारा लिखते हैं इसको कि equal volumes of two solutions with pH 4 and pH 5 are mixed.
Calculate the pH of resultant solution. तो कुछ इस तरह के क्वेश्चन भी आपको मिल सकते हैं, उस केस में आपको रिजल्टेंट सोल्यूशन की पीएच कैलकुलेट करना, ठीक है, कर देते हैं। मेरे पास दो सोल्यूशन थे, एक की पीएच है 4, यानी एक सोल्यूशन का H प्लस जो है वो ten to the power minus four है, और जो दूसरा सोल्यूशन है उसका जो H प्लस है वो ten to the power minus five है। इसका वॉल्यूम वी वन मान वी, दोनों का सेम लिया, इसका भी वी, तो चाहे दोनों एम एल में ले लो। अब देखो जब फाइनल सोल्यूशन में H प्लस होगा तो मोल्स में खेलेंगे, तो बताओ इसके मोल्स कितने हो गए ten to the power minus four V plus इसके कितने हो गए ten to the power minus five V upon total volume हो गया टू we. तो देखो वी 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 कैंसिल। आप क्या करो, जैसे आपकी इच्छा है, चाहो ten to power minus four common कर लो, चाहो ten to power minus five कर लो। तो मैं यहाँ से ten to power minus five common कर रहा हूँ, तो देखो वन प्लस यहाँ टेन बचेगा और डिवाइडेड बाई टू, तो वैल्यू बचेगी eleven by two into ten to the power minus five. चाहो तो आप इसे five point five into ten to the power minus five, ये आ गया एच प्लस। जब उसका पी एच लिखोगे तो आप लिखोगे minus log of this value. ये ऐसा कर लो, 55 into ten to power minus six कर लेते हैं इसको। तो जैसे मैंने आपको सिखाया नेगेटिव बाहर आएगा तो बन जाएगा six minus log fifty five. Log fifty five को इलेवन इंटू फाइव लिख लेते हैं, तो six minus log eleven plus log five है ना, मतलब माइनस लॉग फाइव, तो लॉग टेन होता है वन, तो लॉग इलेवन हो गया वन पॉइंट जीरो फोर के आसपास, है ना। ये लॉग इलेवन इंटू फाइव को log eleven plus log five लिख रहा हूँ, प्लस लॉग फाइव कितना हो गया पॉइंट सेवन। तो वैल्यू आ गई, यहाँ से वैल्यू कितनी आ गई, यहाँ लिख रहा हूँ सिक्स माइनस है ना पॉइंट फोर सेवन है, six minus one point five one, तो वैल्यू कितनी आ गई फोर पॉइंट फोर नाइन। क्वेश्चन खत्म, समझ रहे हो। तो इस तरह के कई क्वेश्चंस आपको मिलेंगे जहां पर दो स्ट्रॉन्ग एसिड या दो स्ट्रॉन्ग बेसिस को मैंने एसिड बता दिए हैं, जब वो बेस को मिक्स करेगा तो आप उनसे OH माइनस निकालना, उससे आपको POH मिलेगी और POH से आपको क्या मिल जाएगी, पीएच। कर सकते हैं। चलिए तो फिर आज बढ़ते हैं अपने आज के आखिरी टॉपिक पर। आज हम प्रैक्टिस सेशन नहीं लेंगे क्योंकि अभी कुछ और चीज़ें सीखनी है, फिर कंबाइन होकर ज़्यादा क्वेश्चन आएंगे। अभी तो चार पांच क्वेश्चन आएंगे तो कोई मतलब नहीं, मज़ा नहीं आएगा। तो थर्ड केस देख लें आप आज का अपना, pH of mixture of strong acids and bases. तो अभी तक हमने या तो दो एसिड को मिक्स किया था या दो बेस को, रिएक्ट नहीं करते। अब हम दोनों को रिएक्ट करवा दें। हाँ तो करवा दो, ये काम हमने पहले भी किया हुआ है मोल के अंदर, अभी करवा देते हैं। चलो देखो पहला केस देख लेते हैं इसी के अंदर। पहला केस क्या बनेगा आपका, पहला केस बनेगा, मान लो आपने 300 ml of 0.1 molar HCl को मिक्स किया with let's say 200 ml of 0.2 molar NaOH के साथ। तो काम क्या करना है, वही मिलीमोल्स में खेलना है, और जो बचेगा उसकी कंसंट्रेशन निकाल लो, फिर पीएच पीओएच जो निकालना निकाल सकते हो। जैसे कि यहाँ आप देखो आपके पास HCl के मिलीमोल्स निकालो 300 into point one that is 30 millimoles, plus NaOH के निकालो, NaOH के वो कितने हो गए 200 into point two forty millimoles हो गए ना। चलो रिएक्शन करवाओ, तो रिएक्शन करवाओगे तो आपको मिलेगा NaCl plus H2O, ठीक है। अब बताओ LR कौन, HCl, तो देखो HCl पूरा कंज्यूम हो गया जीरो, मतलब फाइनल सोल्यूशन नेचर में बेसिक होगा क्योंकि बेस बचने वाला है। ओके, बेस कितना, 30 के लिए 30 तो काम में आ जाएगा, तो बचेगा कितने आपके पास, 10 मिलीमोल NaOH बच जाएगा। और NaOH क्योंकि स्ट्रॉन्ग बेस है तो इससे इतना ही OH माइनस आएगा, कितना, 10 millimole divided by final volume, 300 plus 200 कितना हो गया, 500 हो गया। ये मिलीलीटर में है तो मिली से मिली गया मोल पर लीटर, तो वन अपॉन फिफ्टी, तो OH माइनस की कंसंट्रेशन आ गई वन अपॉन फिफ्टी। अब यहां से आप निकालो POH, देखो POH की वैल्यू कितनी आ जाएगी, माइनस लॉग वन अपॉन फिफ्टी। तो देखो log one upon fifty minus log fifty तो बन जाएगा लॉग फिफ्टी, लॉग फिफ्टी हो गया लॉग फाइव प्लस लॉग टेन, तो पीएच आ गई one point four seven, sorry POH, ध्यान देना यहाँ आप गलती कर सकते हो क्वेश्चन में खुशी खुशी में, कई बार यही आंसर टिक करके आ जाओ अगर ऑप्शन में दिया भी होगा। ये तो पीओएच आई है, पूछ क्या रहा है आपसे पीएच, तो बताओ पीएच कितनी हो जाएगी, 14 minus one point four seven that is twelve point five three. ठीक, कई बार आपके सामने ऐसा केस आएगा कि दोनों के मिलीमोल्स बराबर हो जाएंगे। जैसे ये मैं आपसे बोलूं कि 300 ml of let's say आपके पास है 0.4 मोलर NaOH और इसके साथ आपने मिक्स किया है मान लो 300 ml of 0.2 molar H2SO4। अच्छा, इनको ना आप एक और तरीके से कर सकते हो, जरूरी नहीं आप ऐसे लिखो कि NaOH reaction, आप इसको ऐसे भी लिख सकते हो, है ना, इस क्वेश्चन को आप ऐसे भी कर सकते हो। देखो फिर उसको करेंगे, आप ये देख लो कि HCl कितने थे, 30 मिलीमोल्स, ये ज़्यादा आसान तरीका होता है जो सेकंड मैं आपको बता रहा हूँ। और इसके कितने थे? 40 मिलीमोल्स। तो आप रिएक्शन लिखने की जगह भाई आपको पता है इससे क्या मिलेगा, H प्लस थर्टी, और इससे क्या मिलेगा, OH माइनस, और ये दोनों रिएक्ट करके H2O बना लेंगे, ठीक है। तो ये हो गया 40। अब देख लो ये जीरो हो गया, ये बचेगा 10, 10 डिवाइड बाय फाइनल वॉल्यूम कितना हो गया 500, OH माइनस सीधा मिल जाएगा, POH निकाल, है ना। तो कभी भी आप स्ट्रॉन्ग एसिड स्ट्रॉन्ग बेस को मिक्स कर रहे हो तो आप चाहो तो ऐसे रिएक्शन लिख के कर सकते हो, या सिंपल तरीका ये होता है, आप ये देख लो एसिड से कितना H प्लस आ रहा है, बेस से कितना OH माइनस आ रहा है, और रिएक्शन करवा दो। देखो जैसे ये, ये वाला केस मैं आपको ऐसे करके दिखाता हूँ। तो इस वाले केस में आप देखोगे three hundred into point four, यानी आपके पास 120 मिलीमोल्स तो NaOH के हैं, और देखो three into point two sixty millimoles आपके पास H two S O four के। अब आप बैलेंस रिएक्शन लिखोगे, 10 नाटक करोगे, उससे अच्छा क्या है, यहाँ से कौन आएगा, OH माइनस। तो देखो एक से एक आ रहा है तो 120 से 120 मिलीमोल आ जाएगा। आएगा क्या? आएगा ना। ऐसे ही 60 मिलीमोल H two S O four है, इससे क्या आएगा, H प्लस, एक से दो, तो बताओ 60 से कितना आ जाएगा, 120 आएगा। रिएक्शन करवाओ, H2O बनेगा। कौन बचा? कोई नहीं। तो पीएच कितनी हो जाएगी? हाँ जीरो नहीं होगी, है ना। कुछ वैज्ञानिक प्रत्येक लोग जीरो बोलते हैं। भाई देखो ना OH माइनस बचा ना H प्लस बचा, कोई भी LR नहीं है। तो आपका जो फाइनल सोल्यूशन है, हाँ फाइनल सोल्यूशन कैसा होगा, न्यूट्रल होगा, न्यूट्रल। और अगर ये न्यूट्रल होगा तो इसकी पीएच कितनी होगी, 7। कितनी होगी इसकी पीएच, 7 होगी। तो यही सबसे इंपॉर्टेंट चीज है। अगर एसिड बेस दोनों बराबर अमाउंट में तो पीएच 0 लिख के मत आ जाना, गेम हो जाएगा। उस केस में सोल्यूशन न्यूट्रल होगा और उसकी पीएच कितनी आएगी, 7। कर सकते हैं। चलिए, तो आज मैंने आपको एक बहुत ही इंपॉर्टेंट इफेक्ट सिखाया, कॉमन आयन इफेक्ट। उसको यूज करना भी हम नेक्स्ट क्लास सीखेंगे। अभी तो हम क्या स्ट्रॉन्ग एसिड स्ट्रॉन्ग बेस से ही खेल रहे हैं। नेक्स्ट क्लास में आपको वीक एसिड्स और वीक बेसिस के लिए पीएच कैलकुलेट करना सिखाऊंगा। ये जो शुरू के 3-4 लेक्चर हैं ये आपका बेस क्रिएट करेंगे। अगेन आज हमने कॉमन इफेक्ट का एक बहुत स्ट्रॉन्ग सिंपल फॉर्मूला सीखा था, याद है ना आपको, alpha equal to K I upon concentration of common ion, वो ध्यान रखना। ऐसे ही नेक्स्ट क्लास में आपको वीक एसिड वीक बेस से मिलवाऊंगा, उनकी पीएच कैलकुलेट करना सिखाऊंगा, उनके लिए हम शॉर्ट ट्रिक फॉर्मूले बनाएंगे, फिर वहीं पर हम कॉमन आयन इफेक्ट को भी यूज करेंगे और भी बहुत सारी चीज़ें हम लोग डिस्कस करेंगे। उसके बाद हमसे करेंगे क्वेश्चंस, ठीक है। तो हम लोग मिलते हैं नेक्स्ट क्लास, यहाँ से आगे कंटिन्यू करते हैं। Till then take care and bye bye.